मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ बेटे और मेरी बेटी भी बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से। इतने ज्यादा मेरे बच्चे मेरे लिए दुआएं करने वाले हैं तो फिर क्या ही हो सकता है मुझे, हैं। अच्छा जी, सो चैप्टर वन हम कर रहे थे और आज हम जो है वो चैप्टर वन के, क्योंकि दो पार्ट्स हैं, चैप्टर वन का एक पार्ट है आपका कि जिसके अंदर ये सारी concept and need for assurance है, ठीक है, सारी ये वाली बातें कि जी ऑडिट क्या होता है, ऑडिट क्यों होता है, ऑडिट से फायदे क्या हैं, ऑडिट की लिमिटेशंस क्या हैं, ये सारी की सारी आपकी पार्ट वन के अंदर होती हैं, ठीक है, जिसके अंदर बेसिकली मैं अगर कहूँ कि ऑडिट का ये एक तारुफ है, ऑडिट का ये एक इंट्रोडक्शन है, तो वो गलत नहीं होगा। अच्छा, फिर दूसरी तरफ जो हमारा पार्ट है ना वो है हमारा ऑडिटर की अपॉइंटमेंट, रिमूवल और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। सो मैं उसको कहती हूँ आपका company law वाला पोर्शन, ठीक है। सो अभी हम जल्दी से इंट्रोडक्शन को खत्म करके और company law वाले पोर्शन की तरफ बढ़ेंगे। जी जनाब, सो उस दिन मैंने बात की थी और मैंने आपसे कहा था कि एब्सोल्यूट Assurance नहीं होती, और एब्सोल्यूट Assurance क्यों नहीं होती मैंने इसके बारे में आपको समझाया था। मैंने आपको कहा था कि क्योंकि हम ऑडिट सैंपल बेसिस के ऊपर करते हैं तो इस वजह से हम हंड्रेड परसेंट उनको गारंटी तो दे ही नहीं सकते, हंड्रेड परसेंट हम उनको श्योरिटी तो दे ही नहीं सकते कि आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नुक्ते बराबर गलती नहीं है। बल्कि क्या होता है, जैसे कि इसकी छोटी सी एग्जाम्पल ले लीजिए, हमारा पेपर फिफ्टी पे पास होता है, होता है कि नहीं? ये भी अल्लाह का करम है कि मार्क्स नहीं होते। सोचो अगर चार्टर्ड अकाउंटेंसी में नंबर भी होते तो आधे लोग तो you know, तो आ, हमारा पेपर फिफ्टी पे पास होता है, ठीक है। सो अब इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि हमारा पेपर हंड्रेड परसेंट ठीक था लेकिन पास तो हो गए, है ना। तो बिल्कुल ऐसे ही एक क्राइटेरिया बना दिया गया है कि जो आपका मैक्सिमम लेवल है जिसको अचीव करने की कोशिश की जाएगी ताकि जो भी आपके सब्जेक्ट मैटर के यूजर्स हैं, जो भी आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के स्टेक होल्डर्स हैं, उनको एक Assurance प्रोवाइड की जाए ताकि उस Assurance से उनका डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। ये है हमारी ऑडिट और Assurance की जरूरत, ठीक है। उसके बाद फिर हमने कुछ रीजनेबल Assurance और लिमिटेड Assurance के बारे में बातें कर ली थी कि कहाँ आपकी जो है वो ऑडिट की असाइनमेंट की जाती है और कहाँ आपकी जो है वो रिव्यू की असाइनमेंट की जाती है। और हमने कहा था कि रिव्यू की असाइनमेंट सिर्फ वहां की जाती है जहां पर ऑडिट की कोई लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है, जहां पर ऑडिट की कोई स्टैट्यूटरी, देखो बेटा ये जो लफ्ज है ना स्टैट्यूटरी, ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको लीगल रिक्वायरमेंट लिखना है ना तो आप लीगल की जगह अगर स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट लिख दें तो बहुत अच्छा लगता है। वो जो मैंने आपसे कहा था लास्ट पेज पे आपने वोकैबुलरी की लिस्ट बनानी है, वहां पर आपके स्टैट्यूटरी का लफ्ज भी लिख लीजिए कि आपने अगर कभी लिखना हो कि जी फलानी चीज है। उमर कह रहे हैं कि आवाज कम हो गई है। उमर मैं चेक कर लेती हूँ। अभी कुछ बेहतर हुई है उमर? सही हो गई है? ओके जी, पता नहीं मेरे ख्याल में माइक हिल गया होगा शायद। जी जनाब, सो अगर आप स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट लिखते हैं तो ये ज्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप अच्छी वोकैबुलरी इस्तेमाल करते हैं मेरे बेटे तो ये पेपर के अंदर आपका बहुत अच्छा इंप्रेशन डालेगा और आपका जो एग्जामिनर है वो डेफिनेटली आपसे खुश होगा। ठीक, अच्छा जी आगे बढ़ते हैं। सो सो, उसके बाद फिर हमने कहा कि जी रिव्यू सिर्फ और सिर्फ उस सूरत में करवाना है कि जब ऑडिट की कोई स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट नहीं है और आपका दिल चाह रहा है कि आप एक हल्की फुल्की अश्योरेंस हासिल कर लें कि आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही बनी हुई है या नहीं, क्योंकि लॉ ने तो आपको नहीं कहा है ऑडिट करवाने के लिए। उसके अलावा क्या मसला माइक को अभी बेहतर है?
पता नहीं यार, मुझे ना ये बड़ी वो होती है टेक्निकल इश्यूज से मैं बड़ा परेशान होती हूँ, क्योंकि इतना टाइम इनमें वेस्ट हो जाता है ना, बहुत उलझन होती है मुझे इससे। आई एम सो सॉरी बेटे, I try my very best to make this experience as better for you as possible, but मैं बस इस बारे में कुछ कर नहीं पाती। Please accept my humble apologies. अच्छा जी, सो uh, हमने ये कहा कि जी रिव्यू आपकी जो असाइनमेंट है वो रिव्यू की असाइनमेंट uh, उस सिचुएशन में की जाएगी कि जैसे अगर आप एक लिस्टेड कंपनी है और आपको uh, ये कहा गया है कि जी आपने छह महीने के अंदर अंदर अपने बनाने हैं सिक्स मंथ्स के financial, half yearly financials, quarterly तो बनाते ही है ना, ठीक है। अब आपके हाफ ईयरली फाइनेंशियल्स भी बनाए हैं आपने। अब हाफ ईयरली फाइनेंशियल्स का एक लिमिटेड स्कोप रिव्यू, स्कोप क्या होता है बेटे? स्कोप होता है दायरा कार। स्कोप क्या होता है? स्कोप होता है मैंडेट। स्कोप होता है टर्म्स ऑफ रेफरेंस। स्कोप क्या है? स्कोप होता है वो तरीका कि जिससे आपने अपने काम सरंजाम देने हैं और उन कामों को सरंजाम देने के लिए जो जो इजाजतें आपके पास हैं वो वो इजाजतें कहलाती हैं आपका स्कोप। फॉर एग्जाम्पल, मैं जिस कॉलेज में काम करती हूँ, एसबीएम में काम करती हूँ, एसबीएम में मुझे इस बात की इजाजत है कि मैं बच्चों से क्लास में टेस्ट ले सकती हूँ, ठीक है, मैं बच्चों से क्लास में सवालात पूछ सकती हूँ, मैं बच्चों के ऊपर क्लास में लेट आने के ऊपर फाइन या पेनल्टी लगा सकती हूँ। ये मेरे स्कोप के अंदर तमाम चीजें आती हैं। अच्छा, उसके अलावा मैं बच्चों को पढ़ा सकती हूँ, मैं बच्चों को जो मुझे मुनासिब लगता है वो पढ़ा सकती हूँ। मुझे कोई डिक्टेट नहीं करता है कि मुझे कहाँ से पढ़ाना है, मुझे कौन सी किताब इस्तेमाल करनी है और कौन कौन सा कोर्स का कंटेंट है जो मुझे बच्चों से डिस्कस करना है। ये तमाम चीजें मेरे स्कोप में आती हैं। क्या चीज है जो मेरे स्कोप में नहीं आती? वो है डिस्काउंट्स। मैं बीइंग अ टीचर बच्चों को डिस्काउंट नहीं दे सकती। मैं बीइंग अ टीचर बच्चों को ये नहीं बता सकती कि उन्होंने जो है वो कौन सी क्लास में क्लास लेनी है। वो तो जो मैनेजमेंट बताती है कि इस क्लासरूम के अंदर बैठना है, हम उसी क्लासरूम के अंदर बैठ जाते हैं। सो, कहने का मतलब क्या है कि स्कोप होता है आपका एक दायरा कार, आपकी बाउंड्री, जैसे कि बच्चे यहाँ लिख रहे हैं। और उमर, तुम्हारी जो उर्दू में अंग्रेजी है, यानी ये तो हमने सुना था कि लोग जो है ना वो अंग्रेजी में उर्दू लिखते हैं, तुम उर्दू में अंग्रेजी लिखते हो यार, क्या तुम बंदे हो हैं? सर मैं आपको वो वो वाली स्माइली नहीं होती, वो समझ लें कि मैं आपको यहाँ पे प्रेजेंट कर रही हूँ, ठीक है। मुझे वो एक टीचर है सर ए आर एम, उनकी वो बात बड़ी मैं बहुत हंसी उसके ऊपर, कहते हैं कि तोप की सलामी देनी चाहिए इस एग्जामिनर को तोप के ऊपर बिठा के। <laughs> तो उमर, तोप की सलामी तुम्हें देनी चाहिए तोप के ऊपर बिठाए बगैर। उर्दू अकेडमी का कमाल है, ठीक है जी। अच्छा जी, यहाँ तक सब लोग मेरे साथ हैं, प्लीज फीडबैक दीजिएगा और आवाज कैसी आ रही है ये भी बताइएगा। आवाज सही आ रही है?
चलें जी, थैंक यू। अच्छा आगे बढ़ते हैं। सो, यहाँ पर हमारी बात एंड हुई थी कि ऑडिट जो है वो एक रीजनेबल लेवल की एश्योरेंस है, हंड्रेड परसेंट नहीं है। अब ये जो लोगों के दिमाग में होता है कि फिर जैसे उस दिन मैं क्लास ले रही थी ना फिजिकल क्लास में, तो एक बच्चे ने मुझे कहा कि मैम जब ये सारा कुछ करके ओपिनियन ही देनी है तो ओपिनियन तो मैम एक बड़ी छोटी सी चीज होती है, ओपिनियन कोई ऐसी चीज तो नहीं है कि जिस पे भरोसा किया जाए, वो तो एक राय है। तो मैंने कहा बेटे इस ओपिनियन की भी बड़ी कीमत होती है, इस ओपिनियन की भी बहुत वर्थ होती है, क्योंकि इस ओपिनियन के पीछे आपके सारे ऑडिट प्रोसीजर्स आ रहे होते हैं, आपकी प्रोफेशनल जजमेंट होती है, आपके रिस्क असेसमेंट होती है, आपकी ऑडिट की प्लानिंग होती है, ठीक है, उसके बाद फिर ऑडिट का बाद में रिव्यू कराया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई छोटी सी चीज है, ये बड़ी डाढ़ी चीज होती है। आप ऑडिट रिपोर्ट के बगैर अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अप्रूव करवा के तो दिखा दें शेयर होल्डर से। इवन ये जो आपकी बेटा कंपनी है ना, छोटी वाली के जिसको ऑडिट कराने की स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट नहीं है, इवन वो कंपनियां भी अपने ऑडिट्स करवा रही जरूर होती हैं, रिक्वायरमेंट तो नहीं है लेकिन जरूर करवा रही होती है, क्योंकि डेफिनेटली ऑडिट से बहुत फायदा होता है और बहुत पता चलता है कि कितना यू नो आपको आपके फाइनेंशियल्स कितने सच्चे बन रहे हैं, आपकी एंटिटी कितनी अच्छी जा रही है। सो एक्सपेक्टेशन गैप आपके सामने है, ठीक है, कि लोगों को लगता है ऑडिट क्या है और असल में ऑडिट क्या होता है। सो, सबसे पहली बात, लोगों को लगता है कि ऑडिट एक एब्सोल्यूट एश्योरेंस है और ऑडिट के नतीजे में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ऑडिट सैंपल बेसिस के ऊपर होता है और इस बात का चांस मौजूद हमेशा रहेगा कि कुछ मटीरियल मिसस्टेटमेंट्स अनडिटेक्टेड रह जाएं। ऐसा जरूर हो सकता है कि कुछ मटीरियल मिसस्टेटमेंट्स ऑडिटर के सामने ना आए। ये बात पहले दिन जब हमने इंगेजमेंट लेटर और इस अल्फाज, इस लफ्ज इंगेजमेंट के ऊपर जो है ना वो एवं खुश ना हो जाओ, ठीक है, ज्यादा कोई ख्वाबों की दुनिया में जाने की जरूरत नहीं है, आप सीए कर रहे हैं, ठीक है। तो इस अल्फाज, ये जो अल्फाज क्यों कह रही हूँ, ये जो लफ्ज आपके सामने आ रहा है ना एंगेजमेंट का, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ वही है जो कि ऑडिट से रिलेटेड होता है, ठीक है। सो आपके दिल में बिल्कुल भी कोई खुशियां नहीं आनी चाहिए ये लफ्ज सुन के, सही। तो एंगेजमेंट जो है आपकी ऑडिट की जिस वक्त शुरू में होती है, जिस वक्त शुरू में आपका समझ लीजिए कॉन्ट्रैक्ट होता है कंपनी के साथ, उस वक्त एक खत दिया जाता है ऑडिटर की तरफ से कंपनी को, जिस खत को कहते हैं एंगेजमेंट लेटर। ये एंगेजमेंट लेटर, इसके अंदर सारी की सारी बातें लिखी हुई होती हैं और इसके अंदर ये लिखा होता है कि हम अपना ऑडिट जी सैंपल बेसिस के ऊपर करेंगे और कुछ मटीरियल मिसस्टेटमेंट्स ऐसी हो सकती हैं कि जो अनडिटेक्टेड रह जाएं, ऑल दो हम कोशिश पूरी करेंगे कि कोई मटीरियल मिसस्टेटमेंट्स अनडिटेक्टेड ना रहें। ये बात बिल्कुल शुरू में ही बता दी जाती है। और उसके बाद एंड पे, यानी शुरुआत होती है इस खत से और ऑडिट का इख्तिताम होता है इस वाले खत से, जिसको ऑडिट रिपोर्ट कहते हैं। ऑडिट रिपोर्ट के अंदर भी ये बात लिख दी जाती है कि कुछ मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स अनडिटेक्टेड रह सकती हैं, तो आप इसलिए इस बात के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा। हाँ, हम कोशिश पूरी करेंगे कि हम सैंपल ऐसा सेलेक्ट करें which is representative of the whole population. अब इस बात का मतलब क्या है कि sample representative of the whole population, इसका मतलब ये है, लेट सपोज कुछ मेल टीचर्स ऐसे होते हैं कि जो अनकंफर्टेबल तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन वो शायद आउट ऑफ रिस्पेक्ट खवातीन से, फीमेल स्टूडेंट से आई कांटेक्ट नहीं करते, ठीक है। अब अब जो है वो फिर क्या होता है उस सिचुएशन में कि आपका आ, मतलब फीमेल स्टूडेंट को ठीक है समझ सारा कुछ आ रहा होता है, लेकिन कभी कभी उनको ऐसे निग्लेक्टेड फील होता है कि यार सर हमारी तरफ तो देखते नहीं, हमसे बात नहीं करते। उनके कोई रिलीजियस रीजंस हो सकते हैं, ठीक है, हो सकता है वो आउट ऑफ रिस्पेक्ट ऐसा करते हो, हम बहुत इज्जत करते हैं उनकी इस थॉट की, लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है ना कि यार मैं भी तो उनकी स्टूडेंट हूँ, मैं भी इनकी बच्ची हूँ, मुझे तो देखते नहीं है, ठीक है, मैं जैसे ये इनके सारे बेटे हैं, मैं भी तो उनकी बेटी हूँ। बहरहाल, तो अगर क्लास में ऐसा फीडबैक लिया जा रहा है एक टीचर के बारे में और फीडबैक ऑन कैंपस क्लास में लिया जा रहा है और उसके अंदर लिखा है कि जी कैसा पढ़ाते हैं, हाँ जी ठीक है ऐसा पढ़ाते हैं, अच्छा उसके बाद ये कि टाइम पे आते हैं, हाँ जी, अच्छा किताबें दी है, हाँ जी, अच्छा नोट सही से देते हैं, हाँ जी देते हैं, उसके बाद लिखा है कि टीचर क्या आपके साथ इंटरैक्टिव हैं, और अगर ये फीडबैक फॉर्म हंड्रेड परसेंट क्लास को ना दिया जाए और अगर ये फीडबैक फॉर्म सिलेक्टेड स्टूडेंट्स को दिया जाए और उनकी सिलेक्शन ऐसी रैंडमली हो जाए कि तुम ले लो, तुम ले लो और तुम भी ले लो, तीन चार बच्चों को दे दिया फीडबैक फॉर्म, और इत्तेफाक से वो सारा का सारा फीडबैक फॉर्म, बिकॉज हजरात की तादाद क्लास में ज्यादा होती है, ऐसा वैसे अभी मेरी business law की क्लास में ऐसा है कि तकरीबन कोई माशाल्लाह eighty percent, eighty five percent लड़कियाँ हैं और बहुत थोड़े से लड़के हैं, तो खैर ऐसा भी होता है कभी कभी, लेकिन नॉर्मली हजरात की तादाद क्लास में ज्यादा होती है। उसमें क्या हुआ कि जितने भी फीडबैक फॉर्म चले गए वो सारे के सारे रैंडमली क्योंकि सेलेक्ट किए गए थे बच्चे, तो सारे के सारे हजरात को मिल गए। मुझे बताइए हजरात क्या लिखेंगे, क्या सर इंटरैक्टिव हैं क्लास में? सारे लोग बताइएगा, माइक ऑन भी कर सकते हैं और चैट में भी लिख सकते हैं, जल्दी से। जी बेटे, जी बेटे, मेरी आवाज आ रही है? जी, उमर ने कहा इंटरैक्टिव। और लोग बेटा, काफी बच्चे हैं हमारे साथ, आप लोग बताइए। इंटरैक्टिव, ठीक है। सो क्या कहेंगे बच्चे? ये कहेंगे कि हाँ जी सर तो बहुत इंटरैक्टिव है। क्यों? क्योंकि इत्तेफाकन सारे हजरात थे। अच्छा, अब अगर ये फीडबैक फॉर्म रैंडमली दिया गया और इत्तेफाक से सारी की सारी खवातीन को ही दे दिया गया, अब बताइए खवातीन क्या जवाब देंगी? खवातीन क्या जवाब देंगी? सर इंटरैक्टिव हैं कि नहीं? नहीं है। तो मुझे बताइए, ये जो दोनों सैंपल्स मैंने आपको दिखाए कि एक सैंपल में सिर्फ हजरात के पास चला गया और एक सैंपल में सिर्फ खवातीन के पास चला गया, क्या ये दोनों samples representative of the whole population हैं? दोनों ही नहीं है, क्योंकि एक के अंदर एक बिल्कुल ही उल्टे हाथ पे बात जा रही है और एक के अंदर बिल्कुल ही सीधे हाथ पे बात जा रही है, तो समझ ही नहीं आ रहा है, है ना? तो इसलिए ऑडिटर का काम क्या होता है कि करता तो वो सैंपल बेसिस पर है, लेकिन ऑडिटर सैंपल ऐसा सेलेक्ट करता है which is representative of the whole population, क्योंकि अगर पॉपुलेशन के तमाम हिस्सों की नुमाइंदगी ना हुई तो आपके सैंपल का रिजल्ट डेफिनेटली गलत आएगा। क्या आपको मेरी ये बात समझ आ रही है? उमर ने लिखा है कि ये जो ऑडिटर कह देता है एंगेजमेंट के टाइम पे कि मैं सैंपल बेसिस पे काम करता हूँ, तो उमर कह रहे हैं मैम ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जागते रहना, मेरे आसरे पे मत रहना। हाँ जी बिल्कुल उमर ऐसा ही है, ठीक है। अच्छा जी, सो एक आपका जो एक्सपेक्टेशन गैप है उसके अंदर जो आपकी पहली चीज है वो क्या है कि लोगों को लगता है कि ऑडिट में हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग होती है, ऐसा नहीं है। ऑडिट में सैंपल बेसिस के ऊपर काम होता है। दूसरी बात, लोगों को लगता है कि ऑडिट में हंड्रेड परसेंट फ्रॉड डिटेक्शन होती है, ऐसा नहीं है। इस बात को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और आज फिर बताती चलूं कि ऑडिट के अंदर हम लोग सिर्फ और सिर्फ मटीरियल मिसस्टेटमेंट देखने जाते हैं, वेदर ड्यू टू फ्रॉड और एरर। हम फ्रॉड देखने नहीं जाते, जाते तो हम मटीरियल मिसस्टेटमेंट देखने हैं। अब आगे देख लेते हैं कि ये मटीरियल मिसस्टेटमेंट फ्रॉड की वजह से हो रही है या एरर की वजह से हो रही है, तो फिर उसके बाद फ्रॉड के ऊपर प्रोसीजर्स लगाए जाएंगे।
लेकिन हमारी जो शुरुआत होती है, हमारी जो शुरुआत है वो ऐसे नहीं है कि हम जो है वो फौरन ही से जाके, एहसन बेटा वीडियो बंद कर दीजिएगा अपनी। हमारी जो शुरुआत है वो ऐसे नहीं है कि हम फौरन ही से जाके ये डंडा पकड़ के खड़े हो जाएं और कहें कि तुम सारे लोग झूठे हो और हम जो है ना वो तुम्हारा फ्रॉड पकड़ने आए हैं। आमिश का सवाल है कि मैम लड़कियां क्यों बोलेंगी कि सर अन इंटरैक्टिव है? बेटा ऐसे कभी कभी कोई टीचर्स होते हैं जो कि खास किसी रिलीजियस रीजन की वजह से या आउट ऑफ रिस्पेक्ट या किसी भी वजह से खवातीन से उस तरह से आई कांटेक्ट या क्लास इंटरेक्शन नहीं करते। सब मेल टीचर्स ऐसे नहीं होते हैं, लेकिन कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं, ठीक है। सो उन उस सिचुएशन की मैं बात कर रही हूँ कि अगर उन टीचर का फीडबैक लिया जा रहा हो आमिश, तो फिर उन टीचर का फीडबैक खवातीन के पास अगर चला जाए सारा का सारा, तो खवातीन ये कहेंगी कि सर तो बिल्कुल आई कांटेक्ट नहीं करते, और अगर हजरात के पास चला जाए तो हजरात ये कहेंगे सर तो बहुत आई कांटेक्ट करते हैं। तो दरमियानी राह तो कोई भी नहीं हुई ना। इसलिए एक ऐसा सैंपल सेलेक्ट करना चाहिए कि जिसके अंदर पॉपुलेशन के तमाम सेक्टर्स की नुमाइंदगी हो। अच्छा, सो एक तो ये वाली बात, फिर उसके बाद तीसरी चीज, लोगों को लगता है ऑडिटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने आया है। अब यार इसके ऊपर क्या ही बोलूं मैं, थोड़ा सा अल्लाह का खौफ भी आ जाता है मुझे। देखो जो बात मैं अभी आपको कह रही हूँ ना, वो बात आपको नहीं पता है, ठीक है। मैं आपको वो बता रही हूँ जो किताब में लिखा हुआ है, और किताब में क्या लिखा हुआ है, ऑडिटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बनाता। अब रियलिटी में क्या होता है, कोई बात नहीं, ठीक है, रियलिटी में जो भी होता है वो एक अलग बात है। आपको वो पता है जो किताब में लिखा हुआ है, और उमर किताब में क्या लिखा है, ऑडिटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बनाता, ठीक है, ऑडिटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं बनाता। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना किसकी जिम्मेदारी है, कौन बताएगा मुझे? जी खवातीन हजरात, किसकी जिम्मेदारी है? मैनेजमेंट की जिम्मेदारी है। और ये वाली बात भी बेटा शुरू में पहले ही दिन, जिस दिन एंगेजमेंट लेटर साइन हुआ था उसी दिन ये वाली बात बता दी गई थी कि एंगेजमेंट लेटर, यानी जिस दिन एंगेजमेंट लेटर साइन हुआ था उसी दिन ये वाली बात बता दी गई थी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना हमारा काम नहीं है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना आपका काम है और हमारा काम तो खाली उसको ऑडिट करना है। और आखिरी दिन जब ऑडिट रिपोर्ट बनाई जाएगी उसमें भी ये लिख दिया जाएगा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमने नहीं बनाए थे, हमने तो सिर्फ और सिर्फ इनका ऑडिट किया था। अब अंदर की जो बातें हैं वो तो फिर एक अलग ही बात। यहां तक किसी का कोई सवाल?
जनाब ऑल क्लियर? ओके जी। उमर ये बता तुझे ये लिखने में कितनी देर लगती है? मेरे से तो नहीं, उर्दू वाले फॉन्ट में बड़ी मुश्किल, बड़ी देर लगती है, लिखती हूँ मैं लेकिन देर लगती है जरा सी। अच्छा जी, अब आखिर में मैंने एक जुमला लिख दिया है रेड कलर से ताकि इसकी सिग्निफिकेंस का अंदाजा हो जाए। और वो जुमला क्या है कि audit evidence is persuasive, just some seconds, audit evidence is persuasive rather than conclusive. मतलब AE is audit evidence. मतलब, मतलब ये है कि देखो, एक होता है टिका के बात करना, जैसे आपसे मैं पूछ रही हूँ कि बेटे मेरी आवाज आ रही है, आप कहते हैं हाँ आ रही है, ठीक है। आपसे मैं पूछूं कि बेटे मेरी पिक्चर आ रही है, जिसको आ रही है, यानी ऑब्वियसली अगर पिक्चर आ रही है तो आप बोल देंगे हाँ, और अगर पिक्चर नहीं आ रही है तो आप बोल देंगे ना। कंक्लूसिव एविडेंस ये होता है। कंक्लूसिव एविडेंस ऐसा होता है कि जिस एविडेंस की बिना पर आप कोई कंक्लूजन ड्रॉ कर सकें, जिसकी बिना पर आप ठोक बजा के टिका के फाइनल करके कोई बात कर सकें। अगर किसी ने किसी का मर्डर होते हुए अपनी आँखों से देखा है तो जो एविडेंस वो प्रोवाइड करेगा या जो विटनेस, यानी जो गवाही वो प्रोवाइड करेगा, वो गवाही कंक्लूसिव होगी कि उसकी बेसिस के ऊपर कंक्लूजन्स ड्रॉ किए जा सकेंगे, उसकी बेसिस के ऊपर फाइनल फैसला दिया जा सकेगा। ये वाला audit एविडेंस कौन सा होता है? कंक्लूसिव। लेकिन हम कंक्लूसिव audit एविडेंस तो हासिल कर ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग करते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि हम तो सैंपल बेसिस के ऊपर काम करते हैं। क्यों? क्योंकि ना तो उसकी जरूरत है, ना ही हमारे पास इतना टाइम है और ना ही हमारे पास इतना पैसा है। तो इस वजह से audit एविडेंस जो हासिल होता है वो कंक्लूसिव नहीं होता, वो परसुएसिव होता है। और परसुएसिव का मतलब क्या होता है? परसुएसिव का मतलब ये होता है कि कोई चीज ऐसी है जो आपको एक सर्टन डायरेक्शन में लेके जा रही है, सर्टन डायरेक्शन की तरफ इशारा कर रही है, लेकिन बहरहाल आपके पास ऑप्शन दूसरी डायरेक्शन में जाने का भी है। अगर मैं इसको न्यूमेरिकल टर्म्स में बताऊं तो परसुएसिव audit एविडेंस का मतलब होता है seventy percent, seventy five percent numerical terms में बताऊं तो, यानी मेरा दिल उसकी तरफ जा रहा है, मेरा दिमाग उसकी तरफ जा रहा है। ये जो audit ओपिनियन मैं देने लगी हूँ, इस audit ओपिनियन के ऊपर मेरी सोच जा रही है, इस audit ओपिनियन के ऊपर मेरा दिल जा रहा है और मुझे अपनी जजमेंट की बिना पर ऐसा लगता है कि ऐसा ही है कि financial statements true and fair view देती हैं।
लेकिन क्योंकि मैंने हंड्रेड परसेंट काम नहीं किया है तो मैं एक कंक्लूसिव ऑडिट एविडेंस बहरहाल ड्रॉ नहीं कर सकी कि कंक्लूसिव ऑडिट एविडेंस वो कि जिसके बाद कोई बात और हो ना सके, जिसको हर्फ आखिर कहा जाता है। तो कंक्लूसिव ऑडिट एविडेंस को अगर आप हर्फ आखिर कहें तो बहुत अच्छा है कि एक ऐसा ऑडिट एविडेंस कि जिसके बाद फिर आगे किसी भी और डायरेक्शन में जाने का चांस मौजूद ना रहे। लेकिन याद रखिए कि रीजनेबल अश्योरेंस के नतीजे में या ऑडिट के नतीजे में जो ऑडिट एविडेंस हासिल होता है वो ऑडिट एविडेंस परसुएसिव होता है और कंक्लूसिव नहीं होता। ये सवाल पेपर में आया हुआ भी है कि लिखा हुआ है कि जी audit evidence is persuasive rather than conclusive, why? इस किस्म का सवाल आपके पेपर के अंदर आया हुआ है, तो आपने ये वाली सारी बातें उसके अंदर लिखनी है जो बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, और उसके अलावा जो बातें अब अगली स्लाइड पे आ रही हैं वो भी आपने लिखनी है इस सवाल के जवाब में। कि पहली तो बात ये कि हम जी हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग करते नहीं हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हम क्योंकि खुद बनाते नहीं हैं, उनके सिस्टम्स और कंट्रोल से बन के आ रही होती हैं, तो इसलिए जो है वो हमारा ऑडिट एविडेंस एक बहुत टिका के पक्की बात नहीं करता है। और ऑडिट की कुछ इनहेरेंट लिमिटेशंस होती हैं, इसीलिए हमारा ऑडिट एविडेंस परसुएसिव होता है रादर देन कंक्लूसिव। तो अब जरा ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशंस को पढ़ लेते हैं। यहाँ तक किसी का कोई सवाल है जी? जी बिल्कुल, प्रिजम्पशंस पर एक मिनट की ब्रेक लीजिए और एक मिनट के अंदर हम वापस आते हैं। हाँ, जी जनाब, सो वी आर बैक। किसी का कोई सवाल है जी?
जी जनाब। अच्छा, अब जरा बात कर लेते हैं इनहेरेंट लिमिटेशंस के बारे में। इनहेरेंट लफ्ज क्या है? इनहेरेंट जो लफ्ज है इसका मतलब होता है कि एक ऐसी चीज जो कि रची बसी हो, एक ऐसी चीज जो कि एम्बेडेड हो, एक ऐसी चीज जो किसी चीज के अंदर मौजूद हो और इस हद तक मौजूद हो कि वो उसके अंदर डीप रूटेड है। एक ऐसी चीज जो कि इतनी ज्यादा उस पर्टिकुलर चीज के अंदर मौजूद है, एक ऐसा करेक्टरिस्टिक कि जो इतनी ज्यादा किसी चीज के अंदर मौजूद है कि अगर वो करेक्टरिस्टिक उस चीज के अंदर से निकल जाए तो उस चीज की अपनी कोई पर्सनैलिटी नहीं रहेगी। ये होती है इनहेरेंट चीज। जैसे मैं अपनी बात करूं तो आई एम एन एक्सट्रोवर्ट, ठीक है। अब अगर मेरे अंदर से ये एक्सट्रोवर्टनेस निकल जाए, एक्सट्रोवर्ट कौन होता है ना, एक्सट्रोवर्ट वो होता है जो यू नो सबके साथ बात करता है, इससे बात, उससे बात, इससे बात, हर चीज अपनी जो है वो बिल्कुल क्लियर बता दी, आपकी पर्सनैलिटी एक खुली किताब है, everybody knows you, you know everybody, you talk to everybody, everybody talks to you, आप इधर जाते हैं उधर जाते हैं, इससे बात करते हैं उससे बात करते हैं, ये होती है एक एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी। मेरी पर्सनैलिटी एक्सट्रोवर्ट है। मेरे अंदर से अगर ये करेक्टरिस्टिक ही निकाल लिया जाए कि मैं लोगों से बात ना कर सकूं, और ऐसा हुआ था मेरे साथ आ, कुछ चार पांच महीने पहले कि मुझे जो है वो गले का एक बहुत सख्त इशू हो गया था। टीचर हूं मैं तो ऑब्वियसली पूरा दिन मैंने बोलना होता है और बच्चे भी छोटे हैं तो उनके साथ भी बोलना होता है, तो आ, मेरा जो है वो गला इस हद तक बैठ गया था कि मुझे उसको कहते हैं टीचर्स वॉइस सिंड्रोम। तो मुझे, बेटा प्लीज माइक म्यूट कीजिए, टीचर्स वॉइस सिंड्रोम मुझे हो गया था कि जिसके अंदर मेरा गला इस हद तक बैठ गया था कि मैं बोल नहीं पा रही थी, क्लास भी मेरी जो है वो माइक से हो रही थी और बड़ा मसला था। तो उसमें जमाने में मैं आ, मुझे इतना लगता ही नहीं था कि मैं मैं हूँ, और मेरे आसपास वालों को भी नहीं लगता था कि मैं मैं हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी इनहेरेंट पर्सनैलिटी ऐसी है कि मैं सबसे बात करती हूँ, हंसी मजाक करती हूँ, तो एक अच्छा रहता है। इसी तरह ऑडिट की कुछ इनहेरेंट लिमिटेशंस होती हैं जो कि ऑडिट के अंदर मौजूद हैं, ऑडिट की नेचर के अंदर मौजूद हैं, ऑडिट की फितरत के अंदर मौजूद हैं। इनहेरेंट लिमिटेशन एक ऐसी लिमिटेशन होती है कि जिससे आप भाग नहीं सकते। इसका मतलब है, मुझे बताओ, अगर किसी चीज से भाग नहीं सकते तो फिर सोल्यूशन क्या है? जल्दी बताओ। भागे मत, एक जगह खड़े रहें, <laughs> उसको गले लगा लें। वेरी गुड उमर, ये आपने मेरा ही जुमला मेरे आगे बोल दिया है, बड़े तेज हो रहे हो।
जी जनाब, किसी चीज से अगर भाग नहीं सकते तो अडॉप्ट इट। <laughs> उन्होंने लिखा है जी उमर ने अडॉप्ट इट। अगर आप किसी चीज से भाग नहीं सकते तो उसका मतलब है आपको उसके साथ गुजारा करना है। अब अगर आपको उसके साथ गुजारा करना है तो उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि गुजारा करने की कुछ टेक्निक्स हैं। ऐसे तो नहीं ना हो सकता कि गुजारा भी नहीं कर रहे और कहीं जा भी नहीं सकते, ठीक है। वो क्या कहते हैं, जब होगा देखा जाएगा, और अब हो रहा है तो देखा नहीं जा रहा, तो ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। आपको उसके साथ ना सिर्फ गुजारा करना है बल्कि अच्छा गुजारा करना है। तो आप कैसे करेंगे, ठीक। सो एक एक करके ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशंस देखते चले जाते हैं। ऑडिट की सबसे पहली इनहेरेंट लिमिटेशन है सैम्पलिंग। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले बताया ऑडिट किस बेसिस पर होता है, सैंपल बेसिस के ऊपर होता है, ठीक। अब सैम्पलिंग के अंदर जब एक ऑडिटर सैम्पलिंग कर रहा होता है, लेट सपोज कि एक ऑडिटर के पास जब वो क्लाइंट है, उस क्लाइंट की फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हजार डेटर्स आ रहे हैं, ठीक है। अब ऑडिटर ने क्या करना है, ऑडिटर ने लगाना है एक ऑडिट प्रोसीजर, क्योंकि उससे पहले ही सैम्पलिंग की जाती है ना। ऑडिटर ने लगाना है एक ऑडिट प्रोसीजर, और उस ऑडिट प्रोसीजर के अंदर ऑडिटर को भेजने हैं इन डेटर्स को कुछ खत, और इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं external confirmation. External confirmation is a very good audit procedure and it is very very efficient and it fetches very good results, ठीक है। सो अब आप हजार डेटर अपने सामने लेके बैठे हैं और आप सोच रहे हैं कि यार किसको खत लिखूं और किसको ना लिखूं। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि सैंपल का सही होना पूरे के पूरे ऑडिट के सही होने की एक जमानत है। अगर सैंपल ठीक नहीं होगा तो पूरा ऑडिट खराब हो जाएगा, ठीक है। लेट सपोज ऐसा हुआ, आपने ऐसा सैंपल उठाया कि जिसके अंदर आपने दस लोगों को खत लिख दिए, दस डेटर्स को, और इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वही दस डेटर ऐसे थे कि जिनके अंदर गड़बड़ थी। उसके अलावा लेट सपोज सौ टोटल डेटर थे, तो सौ में से आपने दस को खत लिख दिया, वो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वही दस के दस गलत थे। आपके पास वो आया, आपने कहा अच्छा जी ऐसी तैसी, ठीक है, आपने कहा कि ये तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ही गंदी बनी हुई है, लेकिन सिर्फ इत्तेफाक ऐसा था कि वो दस के दस गलत थे, बाकी जो नब्बे थे ना वो बिल्कुल सही थे। तो क्या ये ऑडिट ओपिनियन सही हुई? आपने बोल दिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स गंदी बनी हुई है, they do not present a true and fair view on the basis of those ten debtors that you sent letters to, जिन्होंने कह दिया कि नहीं नहीं हम तो इनको पैसे नहीं हो करते, ये तो झूठ बोल रहे हैं। बताइए क्या ये ऑडिट सही होगा? क्या इस ऑडिट के रिजल्ट सही होंगे? क्या इसकी ओपिनियन सही होगी? नहीं। वो नहीं होता कि आप पूरा दिन पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं और अम्मी कमरे में आई और उसी वक्त आपने मोबाइल उठाया था और उसी वक्त आप रील देखकर हंस रहे थे, अम्मी ने कहा अच्छा ये पढ़ाइयां हो रही हैं।
दही लाके तो तुमने दिया नहीं, तुमने कहा था कि मैं पढ़ रहा हूँ, आप लोग मुझे डिस्टर्ब करते हैं, फिर मैं फेल हो जाता हूँ तो आप लोग ताने देते हैं, पढ़ने तो मुझे इस घर में कोई देता ही नहीं है, हैं? कल तो तुम रात को ये भाषण दे रहे थे और अभी क्या हुआ, ये बड़ी रील देखी जा रही है, कौन सी अम्मा से बातें की जा रही हैं, होता है ना ऐसा, ठीक है। बच्चे कहेंगे मैम क्या बात कर रही हैं, charteredaccountant स्टूडेंट की जिंदगी में कहाँ ये चीजें होती हैं। सॉरी बेटा, मैं आई एम रियली सॉरी अगर आपके जज्बात को मैंने हर्ट किया हो तो मैं तहे दिल से जो है आपसे माजरत चाहती हूँ। हमारी जिंदगी में कहाँ ये है ना, हमारी जिंदगी में तो बस एक ही इश्क है। क्या है वो इश्क, कौन सा इश्क है जो करने को कहती हूँ आपको? बस एक ही इश्क है जी, चार्टर्ड अकाउंटेंसी। जिस दिन ये मिल गया समझ लो सब मिल गया, इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत जल्द लिखा आएगा फरियाब ACA, बहुत जल्द लिखा आएगा उमर ACA, बहुत जल्द लिखा आएगा आमिश ACA, हैं, बहुत जल्द लिखा आएगा एहसन ACA, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा जी, सो हम क्या बात कर रहे थे, हम ये कह रहे थे कि अगर इन्होंने थाउजेंड डेटर्स में से चुनने हैं वो डेटर्स कि जिन डेटर्स को इन्होंने खत लिखने हैं, तो कैसे चुना जाए कि सारे की सारी पॉपुलेशन की इक्वल रिप्रेजेंटेशन हो जाए। तो इसका मतलब है कि सैंपल सेलेक्ट करने से पहले ऑडिटर को ये देखना होगा कि पॉपुलेशन कैसी है, पॉपुलेशन का एनालिसिस बहुत जरूरी है। और पॉपुलेशन का एनालिसिस ऑडिटर ऐसे करेगा, एक तो देखेगा पॉपुलेशन कितनी बड़ी है और दूसरा ऑडिटर देखेगा पॉपुलेशन कितनी डाइवर्स है। देखिए अगर ऐसा है कि इस कंपनी के जो डेटर्स हैं वो कुछ आपके बैठे हैं लाहौर में, कुछ आपके बैठे हैं इस्लामाबाद में, कुछ आपके बैठे हैं कराची में, ठीक है। अब इत्तेफाक ऐसा है कि इस कंपनी का हेड ऑफिस कराची में ही है, तो ऑब्वियसली इसके जितने भी कस्टमर्स हैं, जितने भी डेटर्स हैं, वो उसके ज्यादातर कराची में होंगे, सही है। अब अगर रैंडमली सैंपल सेलेक्ट करना शुरू कर दिया तो इस बात का चांस मौजूद है कि जो सैंपल आएगा उसके अंदर ज्यादातर कराची वाले डेटर्स होंगे। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली उनका क्वांटम बहुत ज्यादा है, उनका नंबर बहुत ज्यादा है। तो अगर आपने लेट सपोज एक दो के बाद एक, दो के बाद एक, दो के बाद एक, इस तरह से करके सैंपल उठाना शुरू किया तो इस बात का चांस मौजूद है कि आपकी सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन के अंदर सिर्फ कराची के डेटर्स होंगे, तो ऑब्वियसली लाहौर और इस्लामाबाद के डेटर्स तो रह जाएंगे। अब मसला क्या है, अगर वो डेटर्स रह जाएं तो फर्क क्या पड़ेगा? फर्क ये पड़ेगा कि फिर अगर लाहौर और इस्लामाबाद के डेटर्स इग्नोर होंगे और उनका ऑडिट नहीं होगा तो जो आपकी मैनेजमेंट है वो लाहौर और इस्लामाबाद के अंदर ही गड़बड़ करने की कोशिश करेगी। ये बात याद रखो कि हमेशा जो फ्रॉड्स होते हैं वो निचले लेवल पर होते हैं, हमेशा जो फ्रॉड्स होते हैं वो वहाँ होते हैं कि जिनके बारे में ये सोचा जाता है कि यहाँ कोई देखेगा ही नहीं, बिकॉज इतनी छोटी सी अमाउंट है, बिकॉज इतनी जो है वो इनसिग्निफिकेंट अमाउंट है कि उस सिचुएशन के अंदर कोई शायद आके देखने की जहमत ही ना करे। तो ठीक है ना, बलूचिस्तान को गवर्नमेंट भी इग्नोर ही करती है तो ऑडिटर भी इग्नोर कर देगा तो क्या फर्क पड़ जाएगा। मैं हर सेशन में पूछती हूँ कि कोई बलूचिस्तान से है, आज तक किसी ने भी नहीं बताया। सिर्फ इस दफा एक सेशन में एक बच्ची थी जिसने बताया कि हाँ जी मैम मैं हूँ। मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है, जिंदगी में मुझे कोई तो बलूचिस्तान वाला नजर आ गया, ठीक है। सो um, क्या ही कह सकते हैं, ठीक है। सो बेटा एक बात याद रखिए कि जहां पर भी इस बात का चांस मौजूद हो होगा ना कि इसकी तो बहुत ही कम है, इसका साइज तो तो खैर है, यहीं पे कर लेते हैं फ्रॉड, बिकॉज ऑडिटर भी इसको इग्नोर ही करेगा। इसलिए ऑडिटर को ऐसा अपना बनाना पड़ेगा पॉपुलेशन को कि पॉपुलेशन का हर एरिया हिट हो। अगर ऐसा है कि आपके जो डेटर्स हैं वो मुख्तलिफ शहरों से आ रहे हैं, या ऐसा हो सकता है कि आपके जो डेटर्स हैं यानी आपके जो कस्टमर्स हैं वो मुख्तलिफ प्रोडक्ट से रिलेटेड हैं। लेट सपोज आप यूनिलीवर कंपनी है, ठीक है, तो आप शैम्पू भी बेचते हैं, आप साबुन भी बेचते हैं, ठीक है ना, तो आप फिर इसी तरह से करके आप टॉयलेट पेपर भी बेचते हैं। इस तरह से काफी सारी चीजें हैं जो आप सेल करते हैं। तो ये भी एक तरीका हो सकता है पॉपुलेशन को तोड़ने का। सो ऑडिटर को क्या करना चाहिए कि अगर बहुत डाइवर्स पॉपुलेशन है तो उस डाइवर्स पॉपुलेशन को मुख्तलिफ हिस्सों में तोड़ ले, और इस मुख्तलिफ हिस्सों में तोड़ने के अमल को बेटा कहते हैं stratification. When you divide the population into useful segments, this is known as stratification. आप क्या करें, यूजफुल रिलेटेड सेगमेंट्स के अंदर अपनी पॉपुलेशन को तोड़ लें और उसके बाद हर सेगमेंट में से और आप जो है वो सैंपल सेलेक्ट करें। आप क्या करें, आप कहें जी लाहौर से भी लेने हैं ताकि उमर लाहौर को दीवार से ना लगाया जाए, इस्लामाबाद से भी ले लें और कराची से भी ले लें। आप क्या करें, शैम्पू जो खरीदने वाले हैं उनमें से भी सैंपल ले लें, सोप जो खरीदने वाले हैं उनसे भी ले लें और टॉयलेट पेपर जो खरीदने वाले हैं उनसे भी ले लें। आप क्या करें, आप सीए से भी ले लें सेगमेंट, आप ACCA से भी ले लें, आप एच एन डी से भी ले लें और उसके अलावा जितनी भी क्वालिफिकेशंस ऑफर की जा रही हैं आपके कॉलेज में, उस पॉपुलेशन को मुख्तलिफ स्ट्रैटम में तोड़ना, स्ट्रैटम स्ट्रैटिफिकेशन, ठीक है, और वो जो एक हिस्सा है उस एक हिस्से को क्या कहते हैं, स्ट्रैटम, और इसका जो प्लूरल है वो क्या है, स्ट्रैटा। तो आपने मुख्तलिफ सेगमेंट्स में तोड़ लिया, बिल्कुल ठीक है, जैसे उमर ब्यूटी प्रोडक्ट्स अलग, हेयर प्रोडक्ट्स अलग, वट एवर इट इज, इसके अंदर आपकी स्ट्रेटिफिकेशन हो सकती है एज की बेसिस पे, जैसे आ, मेरा जो Facebook अकाउंट है, जब मैं उसको देखती हूँ कि यानी उसकी जो इनसाइट्स आती हैं कि कितने लोग आपको फॉलो करते हैं वो सारा, तो उसकी इनसाइट्स के अंदर ऐसा आता है कि 18 से 24 एज, ठीक है, फिर उसके बाद आपकी 24 से आगे 36 एज, और फिर उसके बाद एज, और फिर उसके बाद एज। अच्छा, फिर और उसके अलावा उसने पॉपुलेशन को कैसे तोड़ा हुआ है, उसने तोड़ा हुआ है पाकिस्तान के अंदर सिटीज में, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा उसने जो है वो कंट्रीज में भी तोड़ा हुआ है, पाकिस्तान, यूएस, ठीक है, यूएई, फिलीपींस, पता नहीं फिलीपींस में बैठ के कौन फॉलो कर रहा है, मुझे समझ नहीं आता। तो इस तरह से करके उन्होंने ब्रेक डाउन किया हुआ होता है। सो, बिल्कुल उमर ने सही कहा कि हम इसकी सेगमेंटेशन कर रहे हैं, लेकिन आपने पेपर के अंदर सेगमेंटेशन का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना। कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करना है जल्दी बताओ? स्ट्रेटिफिकेशन, स्ट्रेटिफिकेशन। और एक जो हिस्सा है आमिश, सीए जो एक हिस्सा है इसको कहेंगे स्ट्रेटम, और ये जो हिस्से मुख्तलिफ हैं इनको कहेंगे स्ट्रेटा, ठीक है। वो नहीं हमने पढ़ा था बचपन में जब कंप्यूटर पढ़ा था क्लास वन में, डेटम और डेटा, ये बिल्कुल वही है, ठीक है, लैटिन है ना। अच्छा, तो अब आपकी जो स्ट्रेटिफिकेशन है अब आप वो कर लेंगे, और जब आप क्या करेंगे, आप कहेंगे यार चलो दस डेटर ये वाले, पांच डेटर ये वाले, छह डेटर ये वाले, तो कम से कम सबकी नुमाइंदगी तो हो जाएगी, कम से कम सबकी रिप्रेजेंटेशन तो हो जाएगी, ठीक है। तो अगर सबकी रिप्रेजेंटेशन होगी तो फिर ऑब्वियसली बहुत अच्छा रहेगा, और सारे के सारी जितने भी आपके सेक्टर्स हैं वो सब टच होंगे, और मैनेजमेंट इस बेसिस के ऊपर फ्रॉड नहीं करेगी उन एरियाज में कि जिन एरियाज में मैनेजमेंट का ख्याल है कि यहाँ तो कौन देख लेगा। हमेशा याद रखो छोटी चीज के अंदर फ्रॉड होता है। हमारे एक टीचर हैं, पीरो मुर्शिद कहती हूँ मैं, sir atif abidi, ठीक है, आप सभी लोग जानते होंगे। तो वो उन्होंने एक दफा ऑडिट की क्लास में कहा कि ये एग्जाम्पल दी उन्होंने किसी के बारे में कि ऐसा हुआ कि जी ऑडिट कोई कर रहा था और ऑडिट करते करते उनको जो है वो कोई ऐसी ट्रांजैक्शन मिली कि हर ट्रांजैक्शन के साथ पॉइंट्स में कुछ, यानी जो हमारा एक तो होता है ना रुपया, एक रुपया, रुपये का भी कुछ हिस्सा जिसको पैसा कहते हैं, पॉइंट, पॉइंट फाइव, इस तरह से करके कुछ पैसा ट्रांसफर हो रहा था आपका उस बंदे के अकाउंट में। यानी उसने क्या किया था, उसने एक अटैचमेंट लगाई हुई थी कि इस कंपनी की जितनी भी ट्रांजैक्शंस होंगी हर ट्रांजैक्शन के साथ उस ट्रांजैक्शन का जितने भी लाइन आइटम्स होंगे, लेट सपोज एक ग्रोसरी स्टोर है तो बताओ ग्रोसरी स्टोर में कितने लाइन आइटम्स होते हैं, शैम्पू खरीदा, साबुन खरीदा, बिस्किट खरीदा, चाय खरीदी, पत्ती खरीदी, कोल्ड ड्रिंक खरीदी, है ना। तो जितने भी लाइन आइटम्स हैं सबके साथ कुछ कर करा के उसने ऐसी सिस्टम के अंदर ग्लिच डाली हुई थी सॉफ्टवेयर के अंदर कि पॉइंट फाइव पैसा उसको जा रहा था हर लाइन आइटम्स के साथ, मिलियंस की अमाउंट बनती थी वो।
मिलियंस की अमाउंट बनती थी, ठीक है ना। तो तो वो फिर ऑब्वियसली बहुत बड़ी अमाउंट है, छोटी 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 करके, लेकिन क्या है क्योंकि वो एक छोटी अमाउंट थी तो उसका पकड़े जाने का चांस कम था। तो इसीलिए हमेशा याद रखो, फ्रॉड जो है वो बड़े बड़े नहीं किए जाते, फ्रॉड ऐसे किए जाते हैं, ऐसे उनकी एक्टिव कंसीलमेंट होती है कि छोटी छोटी अमाउंट्स हों या अननोन प्लेसेस हों या ऐसे एरियाज हों जहाँ पर उनको लगता है ऑडिटर का हाथ नहीं पहुँच पाएगा। वो हम करते हैं ना, बच्चों से छुपाने के लिए चीज ऊपर की जगह पे रख देते हैं। मुझे तो आजकल बहुत ही करना पड़ता है, मेरी बेटी के नए नए पाँव लगे हैं माशाल्लाह, एक साल वाली जो है छोटी वाली, तो वो तो हर चीज में घुसती है। तो बिल्कुल ऐसे ही जो है वो छुपाने के लिए फ्रॉड किसी ऐसी जगह पे किया जाएगा कि जहाँ पर ऑडिटर के हाथ नहीं पहुँच सके। सो, ये भी आपकी ऑडिट की एक बहुत बड़ी इनहेरेंट लिमिटेशन है कि पॉपुलेशन को किस तरह स्ट्रेटिफाई किया जाए। उसके बाद फिर एक दफा आपने पॉपुलेशन को अगर स्ट्रेटिफाई कर लिया जिस भी बेसिस पे, जैसे मैंने आपको मुख्तलिफ बेसिस यहाँ पे बताई, प्रोडक्ट वाइज कर सकते हैं, ज्योग्राफिकल लोकेशन वाइज कर सकते हैं, एज वाइज कर सकते हैं, अमाउंट वाइज कर सकते हैं, रेवेन्यू वाइज कर सकते हैं, नंबर ऑफ यूनिट्स वाइज कर सकते हैं, जेंडर वाइज कर सकते हैं, ठीक है, फिर मैरिटल स्टेटस वाइज कर सकते हैं। यानी किस भी तरीके से आप अपनी पॉपुलेशन को स्ट्रेटिफाई कर रहे हैं तो ये तरीका कौन सा लिया जाए, ये भी ऑडिटर की जजमेंट है। फिर जब एक दफा पॉपुलेशन को स्ट्रेटिफाई कर लिया तो अब कितना सैंपल जो है वो शैम्पू से लिया जाए और कितना सोप से लिया जाए और कितना टॉयलेट पेपर से, कितना लाहौर से लिया जाए और कितने इस्लामाबाद के डायरेक्टर्स को खत लिखा जाए और कितने कराची के, कितने बच्चे सीए से लिए जाए और कितने एसीसीए से और कितने एचएनडी से, कितनी खवातीन से सर्वे किया जाए या कितने हजरात से, ये भी आपकी जजमेंट है। और ये भी एक बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि आपको पता नहीं चलता कि इस जजमेंट को करते हुए आप कोई गलती ना कर दें। हाँ, based on auditors risk assessment and based on auditors understanding of the entity, definitely गलती का चांस इसके अंदर कम होता है, लेकिन गलती का चांस इसमें बहरहाल फिर भी रह जाता है। अच्छा उमर, मुझे आपका सवाल समझ नहीं आया। अच्छा जी, अगली चीज है जी आपकी जजमेंट, ठीक है। पहली इनहेरेंट लिमिटेशन क्या थी? सैम्पलिंग। दूसरी इनहेरेंट लिमिटेशन है आपकी जजमेंट। देखिए, बहुत सारे मामलात ऐसे हैं, बहुत सारे काम ऐसे हैं कि जिसके अंदर ऑडिटर को जजमेंट की बेसिस पे काम करना पड़ता है। अगर आपको याद हो तो जब हमने ऑडिट की डेफिनेशन पढ़ी थी पहले दिन, तो मैंने आपसे कहा था कि true and fair view achieve करना है। ट्रू व्यू अचीव करना भी मैनेजमेंट के लिए बहुत आसान है और ऑडिटर के लिए ट्रू व्यू का ऑडिट करना भी बहुत आसान है। फर्नीचर आया आपका पंद्रह हजार का, इनवॉइस से देखा पंद्रह हजार, जाके फर्नीचर को फिजिकली देख लिया, ऑडिटर ने कहा ठीक है ठीक है आया है लिख दो। लेकिन प्रॉब्लम आता है फेयर व्यू वाले मामलात में, जैसे डेप्रिसिएशन की क्या पॉलिसी रखी जाए, जैसे आप रिवैल्यूएशन कराएं कि ना कराएं, ठीक है, जैसे लोअर ऑफ कॉस्ट और एनआरवी, तो एनआरवी की कैलकुलेशन कैसे रखी जाए, जैसे वारंटी की प्रोविजन डालनी है कितनी डाली जाए, ठीक है। सो ये वाले तमाम मामलात हैं कि जिनके अंदर मैनेजमेंट के लिए भी फेयर व्यू अचीव करना मुश्किल है और ऑडिटर के लिए भी फेयर व्यू की अचीवमेंट को वेरीफाई करना मुश्किल है। तो ये हैं आपके जजमेंट और एस्टिमेशन वाले मामलात। जजमेंट और एस्टिमेशन वाले मामलात इनको आप एक साथ भी मिला के लिख सकते हैं, बहुत बड़ी ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशन है, लेकिन उसी के साथ गुजारा करना है। जैसे कि कितना सैंपल साइज लिया जाए, जैसे कि रिस्क असेसमेंट कैसे की जाए, जैसे कि कितने डेटर्स को खत लिखा जाए, जैसे कि कौन कौन से बिना पे डेटर्स को तोड़ा जाए पॉपुलेशन को, ये तमाम चीजें आपकी हैं जजमेंट वाली। और एस्टिमेशन के अंदर मैंने आपको बता दिया कि जैसे एनआरवी, डेप्रिसिएशन पॉलिसी और रिवैल्यूएशन सरप्लस और इस तरह की तमाम चीजें। फिर है जी डिफिकल्ट टू जज इंटेंशंस। अच्छा, हुआ क्या कि मैं एक दफा ऑडिट पे गई तो वहां पे मैं देख रही हूँ कि ये ना इनका था प्रोजेक्ट, ये था कि लड़कियों के स्कूल बनाने थे रिमोट एरियाज में, केपीके के और पंजाब के रिमोट एरियाज में इनको डोनेशन मिली हुई थी उधर से, एक ऑस्ट्रेलियन एनजीओ से इनको डोनेशन मिली हुई थी। तो अब इनको क्या करना था, इनको बनाने थे लड़कियों के स्कूल, बनाने से मुराद construct, this was a construction company, ठीक है। सो इनको कंस्ट्रक्ट करने थे स्कूल जाके, और उसके बाद curriculum and etcetera etcetera, teaching and academia, इन सब के लिए किसी और एनजीओ को ग्रांट मिली हुई थी। तो अब ये जो स्कूल बनाने के लिए गए ना, इनकी सीमेंट की कुछ बोरियां वहां पे पड़ गई कम। अब इनकी जो पॉलिसी थी ना कंपनी की, क्योंकि हम ऑडिट पॉलिसी के हिसाब से ही करते हैं ना भाई, इनकी जो कंपनी की पॉलिसी थी उस पॉलिसी में लिखा था कि आपने कैश में कोई पेमेंट नहीं करनी है, आपने जितनी भी पेमेंट्स करनी है वो आपने बैंक बैंकिंग चैनल के थ्रू करनी है। अब ये थे आपके किसी बहुत ही केपीके के रिमोट एरिया में, वहां पर इनको था कि जी हमने, हम तो बैंकिंग चैनल के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, सीमेंट की कुछ बोरियां पड़ गई कम। लेकिन फिर क्या हुआ, मजबूरी थी और ऑब्वियसली मजबूरी के अंदर आपको बहुत सारे काम करने पड़ जाते हैं, तो फिर इनको कैश में वो लेनी पड़ गई। अब वो वाउचर जब मेरे पास आया कि जिसके अंदर कैश की पेमेंट थी, इन्होंने मुझे ये वाली सारी बात बताई। अब मैंने कहा यार बात लग भी रही है सही, लेकिन अब मैं ये कैसे वेरीफाई करूं कि इनकी नीयत क्या थी, ये जो कह रहे हैं वो सच है या नहीं है, ठीक है। सो नीयत को वेरीफाई करना, इंटेंशन को वेरीफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है। कुछ चीजें आपको ऑन द फेस सही लग रही होती हैं, रियल में सही नहीं होती। अच्छा, कुछ चीजें ऐसी हैं जो ऑन द फेस गलत लग रही होती हैं, मगर आप कहते हैं मैं अब इसके मुंह पे इसको कैसे बताऊं कि ये मेरे मुंह पे झूठ बोल रहा है, ठीक है। और दूसरी बात ये भी होती है कि यार मैं फिर एविडेंस कहाँ से लाऊं इस बात का, समझ रहे हैं ना मेरी बात? सो इसलिए इंटेंशंस को जज करना बहुत मुश्किल होता है, ये भी आपकी एक इनहेरेंट लिमिटेशन है। वो कहने लगे कि जी हमें उस वक्त वो फौरन से सीमेंट की बोरियां चाहिए थी, दस बारह पंद्रह बोरियां कम थी, हम क्या करते, हम क्या इस्लामाबाद से मंगाते, इतनी दूर लग, से सीमेंट की बोरियां मंगाते, इतना टाइम नहीं था। दूसरी बात ये, वहां पे वो लोग कार्ड वार्ड से तो क्या ही एक्सेप्ट करना, अब चलो इजी पैसा वगैरह के अकाउंट्स खुल गए ना, लेकिन ये तो मैं आज से आपको कम से कम कोई आ, दस साल पहले की बात बता रही हूँ, ठीक है, तो दस साल तो हाँ कम से कम कोई छह सात साल पहले की बात बता रही हूँ। तो फिर ऑब्वियसली उसमें तो आ, इतना ज्यादा इजी पैसा और ये वाले अकाउंट्स थे भी नहीं, और इतनी ज्यादा मोबाइल बैंकिंग भी नहीं थी आपकी एक्टिवेट जितनी अभी पिछले चार पांच सालों में हुई है। और कोविड के बाद उसको बहुत तरक्की हासिल हुई है, अब हर बंदे का इजी पैसा अकाउंट होता है, मतलब मेरे तमाम ड्राइवर्स का और जो भी घर में काम करने वाले हैं, तब हर किसी का। मैं तो अब क्या, उस दिन मैं गई हूँ अपने यही जो मैंने होम ऑफिस बनाया उसके लिए स्टडी टेबल लेने, तो मैंने उनसे कहा कि जी आपका कोई बैंक अकाउंट है? तो कहता है कि नहीं जी। मैंने कहा इजी पैसा अकाउंट है? कहता है कि हाँ जी। मैंने कहा चल बेटा, कैश तो मैं रखती ही नहीं, ठीक है। तो क्लास में भी अगर फाइन लगता है ना, क्लास में आ, ये प्रिंसिपल है कि जो भी लेट आता है उसको सौ रुपये फाइन देना होता है। वो मैं भी हूँ, अगर मैं भी लेट आती हूँ तो मुझे भी देना होता है। ऑब्वियसली ऑनलाइन क्लास में हम कर नहीं सकते ये चीज, लेकिन ऑन कैंपस करते हैं। फिर ऐसी शुगल मेला हो जाता है, एंड पे कुछ खा पी लेते हैं उसका, और कुछ नहीं है। दूसरा ये कि मैंने जो प्लॉट बुक करवाया हुआ है उसकी किस्त चली जाती है, जाहिर है करोड़ों रुपया जमा हो जाता है, तो वो भी बड़ा फायदा हो जाता है मुझे। साइड की कमाई ना, आपको पता है टीचर्स की कमाई कम ही होती है, तो बड़ा अच्छा जो है वो हमारा एक हंसी मजाक फन वहां पे रहता है। तो आ, अब इसके अंदर क्या है मसला आपका? जी जी, डायनासोर के जमाने में जब मैं ऑडिट कर रही थी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। इसके अंदर बच्चे कहते हैं मैम इजी पैसा अकाउंट है, मैम इजी पैसा अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। सो अब इजी पैसा अकाउंट जो है वो आपका सभी का होता है, तो बड़ी आसानी हो गई है, लेकिन उस टाइम पर इतना ज्यादा ये चीज नहीं थी। तो अब मुझे बताइए मैं कैसे जज करती कि वो सच बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है? ऐसा भी तो हो सकता था कि उसने सीमेंट की बोरियों के पैसे अपनी जेब में डाले और साथ वाले किसी सीमेंट वाले से झूठी इनवॉइस बनवा ली, हो सकता था ना कि नहीं? बताइए, हो सकता था कि नहीं? नहीं आमिश, इसके अंदर एक्सटर्नल कंफर्मेशन ये तो खरीदा हुआ था ना। नॉर्मली क्रेडिटर से एक्सटर्नल कंफर्मेशन नहीं होती है कि जी क्या आपसे ये चीज खरीदी है कि नहीं खरीदी है हमारे लोगों ने, ठीक है। अच्छा, लाई डिटेक्टर यूज कर लेती, हाँ मैं तो वहां पे पुलिस वाली बन के गई हूँ ना, लाई डिटेक्टर यूज कर लेती बदमाश। अच्छा जी, सो ये बात हो गई। अच्छा, बल्कि एक दफा और मुझे एक एग्जाम्पल याद आई। एक दफा ऐसा हुआ कि हम एक ऑडिट करने के लिए गए और वहां पर जो है ना वो एक स्कूल था, स्कूल का गया था ट्रिप, और जो अगली बात आएगी ना अगले वाले में वो भी स्कूल के ट्रिप से ही रिलेटेड है। स्कूल का ट्रिप गया था तो वहां पे क्या हुआ कि उन्होंने जो है एक इनवॉइस दी हमें दिखाई कि जिसके अंदर रिफ्रेशमेंट खरीदा गया था, जूस के डब्बे और यू नो ऐसे स्नैक्स वगैरह बच्चों के लिए ट्रिप पे।
लेकिन जो इनवॉइस थी ना, उस इनवॉइस के ऊपर जो लेटर हेड था उस पर लिखा हुआ था असलम सैनिटरी फिटिंग्स, और नीचे लिखा हुआ था सौ डब्बे जूस के, इतने नेस्ले वाले, इतने के, और इतने चिप्स और इतने बिस्किट। मतलब मेरा दिमाग उड़ गया उसको देख के। मैंने कहा सॉरी, कहते नहीं नहीं मैडम वो सैनिटरी वाला तो था, लेकिन उसने जो है ना वो एक साइड बिजनेस किया हुआ था और वो जो है ना कर रहा था, वो पार्ट टाइम उसका बिजनेस था, उसने जो है ना वो साइड में रखी हुई थी ये चीजें। अब मैं कह रही हूँ यार मतलब मैं क्या करूँ इस बात का। अच्छा वो अमाउंट इतनी छोटी थी, मटीरियलिटी से इतनी नीचे थी कि उस पर इतनी बहस करना भी मुझे जेब देता नहीं था। अगर वो एक बड़ी अमाउंट होती तो definitely that would be a problem और हम उसको किसी और तरीके से वेरीफाई करने की कोशिश करते, लेकिन वो अमाउंट इतनी छोटी थी कि मैंने कहा यार अभी क्या इसके ऊपर बहस करेंगे। लेकिन <laughs> आप समझ रहे हैं कि किस किस किस्म के हमें जो है वो आला लोगों से हमारा सामना पड़ता है ऑडिट करते हुए। इंशाल्लाह आप लोगों को भी पड़ेगा, आप लोगों के पास भी ऐसी ऐसी स्टोरियां होंगी जल्द इंशाल्लाह। जी जनाब, अगली चीज है टाइम लैप्स। एक मसला ये होता है कि जी ऑडिट जो है ना वो साल में एक दफा होता है, ठीक है। अब आप जाते हैं जब पूरा साल गुजर चुका होता है, जब ईयर एंड आ चुका होता है और जब जो है वो बिल्कुल एंड के करीब जो है ना वो चीजें होती हैं। तो अब इस टाइम पे क्या होता है कि किसी को ज्यादा याद भी नहीं आ रहा कि क्या हुआ, और याद ना आने के अलावा ऐसा भी होता है कि इतना टाइम गुजर गया है, अभी छोड़ दें, अभी जाने दें, अभी क्या ही देखें। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दी थी कि ये एक स्कूल है जिसका ऑडिट करने हम जाते थे और इसका ऑडिट की इस इनका तरीका ये था, इनका एसओपी ये था कि जब इनका जो है वो प्रिंसिपल रिटायर होता था, इनका प्रिंसिपल तीन साल के लिए आता था, तो एक तो इनका एनुअल ऑडिट होता था, वो तो होता था, लेकिन इनका एक और तरीका ये था कि जब इनका प्रिंसिपल रिटायर होता था हर तीन साल के बाद तो ये ऑडिट करवाते थे, ठीक है। और उसके अलावा जो भी इस तरह के यानी मसले निकलते थे ना उस ऑडिट के दौरान, उस उन मसलों को या कोई भी अगर इस तरह के एक्सपेंसेस हैं जो कि ज्यादा किए गए हैं और स्कूल की पॉलिसी उनको अलाउ नहीं करती थी या यू नो एनीथिंग जो भी प्रॉब्लम होता था, वो पैसे कट जाते थे इन प्रिंसिपल के रिटायरमेंट बेनिफिट्स में से, कि जो एंड एंड के ऊपर जो एक पूरा उनको सैलरी का पैकेज दिया जाता था उसमें से वो तमाम पैसे काट के पे किए जाते थे। तो ऑब्वियसली आप सोच सकते हैं वो प्रिंसिपल हमारे साथ क्या करता होगा जब हम वहां जाते थे। बेटा पॉलिसी थी ना उनकी, प्रिंसिपल आता था तीन साल के लिए। आप सोच सकते हैं वो प्रिंसिपल हमें काट खाने के लिए तैयार होता था। मुझे तो लगता था कभी खाने में जहर ही ना मिला के दे दे।
ठीक है? तो अब क्या हुआ कि हम जब ऑडिट करने गए, आप सबको पता होगा कि 16 दिसंबर 2014 को हमारे यहाँ पाकिस्तान में बहुत बड़ा एक हादसा हुआ। आ, मैं जिसको आ, अल्फाज में बयान करना आ, जो है वो पॉसिबल नहीं है। एपीएस स्कूल के ऊपर जो हमला हुआ और हमारे बच्चे थे और हमारे बच्चों को उन्होंने बहुत बेदर्दी के साथ मारा। पॉलिटिकल बातों में नहीं जाते, पॉलिटिकल डिस्कशन नहीं करते, हमारे बच्चे हैं, बात खत्म हो जाती है यहाँ पे, ठीक है। वो बच्चे हमारे हैं, वो बच्चे पाकिस्तानी हैं और हमारे भी बच्चे अल्लाह ना करे कभी, अल्लाह ना करे ऐसी सिचुएशन में अल्लाह ना करे कभी हो सकते। तो अब वो सोलह दिसंबर को हादसा हुआ, सोलह दिसंबर 2014 को, और हम अगले साल ऑडिट करने के लिए गए जो कि था पंद्रह दो हज़ार पंद्रह। अब 2015 में हम वहाँ ऑडिट करने गए हैं और मैं देख रही हूँ सारे एक्सपेंसेस वगैरह, और एक्सपेंसेस में मैंने देखा ट्रिप ट्रिप गया है, और वो जो ट्रिप गया है वो गया है 18 दिसंबर को। आप मुझे बताइए, आप सारे लोग उस टाइम पे छोटे ही थे जब वो हुआ था एपीएस का इंसिडेंट, आप लोग स्कूल में ही होंगे मेरा ख्याल है ना? हाँ स्कूल में ही थे आप लोग, बिल्कुल स्कूल में ही थे। छुट्टियां हो गई थी, छुट्टियां हो गई थी और मेरी सिस्टर्स इन लॉ को समझ नहीं आ रहा था वो बच्चों के साथ करें क्या, ठीक है। तो हम लोगों को भी सबको समझ नहीं आ रहा था हम बच्चों के साथ, मेरे तो खैर उस वक्त बच्चे नहीं थे, मेरी उस वक्त नई शादी हुई थी, लेकिन छुट्टियां इतनी ज्यादा हो गई थी और बच्चे पागल दीवाने हो रहे थे। तो मेरी नंदे जो है वो बेचारी अपने बच्चों को लेकर इधर उधर घूम रही थी कि ये इंसान बन जाए क्योंकि इतनी छुट्टियां हो गई क्या करें। मुझे बताइए क्या 18 दिसंबर को ट्रिप जा सकता है जबकि माएँ बच्चों को स्कूल नहीं भेज रही थी? क्या मतलब है इसका? वो ट्रिप गया है, मतलब वो तो ये दिखा रहे हैं ना एक्सपेंसेस में कि ट्रिप गया है। अच्छा अब मैं देख रही हूँ, देखते देखते ना मेरी डेट पे नजर गई। अब वो जो इंसिडेंट है वो मेरी मतलब मुझे बस बहुत उसकी तकलीफ एंड एवरीथिंग, मैं देख रही हूँ, मैंने कहा है 18 दिसंबर को ट्रिप, मतलब 18 19 यही कोई डेट्स थी, मुझे ऑब्वियसली एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, लेकिन डेट से क्या फर्क पड़ता है, बिल्कुल पास की डेट थी। मैं कह रही हूँ यार ये कैसे ट्रिप जा सकता है? और वो अब अब तुम देखो, हालांकि इतना टाइम लैप्स हो चुका था, ठीक है, एक साल पूरा गुजर चुका था, मैं पंद्रह में गई थी, मैं भूल भी तो सकती थी ना, पंद्रह था या सोलह का स्टार्ट था, मैं भूल भी सकती थी ना, इस बात का भी चांस मौजूद है कि मेरे जहन में वो बात ना आती। ऑडिटर को कोई रोबोट तो नहीं होता है ना कि ऑडिटर की मेमोरी ऐसी बीप बॉप बीप बॉप करके होती। तो ये भी एक ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशन है कि ऑडिट के अंदर टाइम क्योंकि इतना ज्यादा लैप्स हो जाता है तो भूलने का चांस बहुत ही ज्यादा मौजूद होता है। लेकिन अच्छा हुआ अल्लाह के करम से, एकदम मैंने देखा, मैंने कहा सर ये ट्रिप गया था? कहते हाँ गया था। मैंने कहा सर ये ट्रिप कैसे जा सकता है अठारह को? कहते नहीं गया था। मैंने कहा सर आ, आपको याद है ना पिछले साल सोलह दिसंबर को क्या हुआ था, एक दिन के बाद ट्रिप, कोई कौन सी माँ ऐसी जालिम होगी जो अपने बच्चे को ट्रिप पे भेजेगी, माए तो बच्चों को स्कूल नहीं भेज रही थी, आप ट्रिप की बात करते हैं। कहते नहीं नहीं ट्रिप तो गया था।
अब वो हुआ क्या था, इन्होंने वैन वाले को तेरह चौदह हजार रुपए एडवांस में प्रॉबेबली दे दिए थे, या अगर एडवांस में नहीं दिए थे तो वो अपनी जेब में डाले थे अकाउंटेंट ने, कुछ तो किया था। तो हमने फिर वो प्रिंसिपल की उसमें से बेनिफिट्स में से फिर वो माइनस करवाया था। अब आप सोच सकते हैं कि प्रिंसिपल ने हमारे साथ क्या क्या सलूक किया होगा वहां पे। मतलब वो कह रहा है कि ये आए इसीलिए ऑडिट करने के लिए, मेरे रिटायरमेंट बेनिफिट्स में से ये चीजें माइनस कराएंगे। प्रिंसिपल ने कॉल कर दी, प्रिंसिपल ने कहा ये लड़कियां आई हैं यहाँ पे। अच्छा ऑल फीमेल टीम थी, अब ऑल फीमेल टीम देख के तो वैसे ही यू नो मसला शुरू हो गया। उन्होंने फोन किया प्रिंसिपल ने हमारी फर्म, और उन्होंने कहा कि जी ये लड़कियां आई हैं और इनको तो कोई काम शाम ज्यादा आता नहीं है और अजीब व गरीब किस्म की बातों पर ये झगड़े कर रही हैं, तो आप इनको जरा वापस बुला लें। तो केपीएमजी ने कहा कि आपको अंदाजा नहीं है, ये इस वक्त हमारी तीनों मोस्ट सीनियर लड़कियां हैं और इनको हम जो है वो बिल्कुल इस तरह नहीं करेंगे। उमर वहां पे बेटा केएफसी या दाल चावल नहीं, वहां पे कुछ भी नहीं मिलता था बेटा। वो स्कूल था ना, तो स्कूल में तो कुछ भी नहीं मिलता था। कैंटीन के अजीब से कोई समोसे गंदे से आ जाते थे, कभी तो आ जाते थे, खाना कोई ढंग का नहीं मिलता था वहां पे। ठीक है, सो ये आपका टाइम लैप्स का भी ये भी एक इनहेरेंट लिमिटेशन है। वो इत्तेफाक से मुझे याद आ गया, अगर मुझे ना याद आता तो कुछ भी नहीं होता था, फिर वो चला जाता। और हम तो पहले ही डिस्क्लेमर दे चुके हैं, जो जैसे कि उमर ने कहा जागते रहना, साढ़े आसरे ते ना रहना, ठीक है। और फिर आपकी चीज आ जाती है रिपोर्ट्स की लिमिटेशन। अब जो आपकी ऑडिट रिपोर्ट है ना, उसकी भी कुछ लिमिटेशन है। देखो जो आपका ले मैन है ना, उसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की समझ नहीं आती, ठीक है। ये एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्या होता है, ये डेप्रिसिएशन क्यों चार्ज की जाती है, ये पहले से प्रोविजंस क्यों लगा दी जाती हैं, ये बेड डेट्स की हम तैयारी अलाउंस पहले से लेकर क्यों रखते हैं, ये तमाम हवाई चीजें, या इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को रखे रखे उसकी कीमत बढ़ कैसे गई, या कैश रखे रखे उसकी कीमत घट कैसे गई, ये तमाम हवाई बातें ले मैन को समझ नहीं आती हैं। और उसके बाद जो ऑडिट रिपोर्ट होती है, ऑडिट रिपोर्ट की जो लैंग्वेज है अब तो बहुत सिंप्लीफाइड है, लेकिन स्टिल ऑडिट रिपोर्ट की जो लैंग्वेज है वो भी ले मैन को समझ नहीं आती है। मैंने आपके सामने स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा मुबशिर लुकमान, आप जानते हैं इनको? ये एक जर्नलिस्ट है और एंकर भी हैं, सुना है जहाज भी रखा हुआ है इन्होंने। सो, एक दफा क्या हुआ, ये बात है कोई 2012 की या 13 की, तो हम ना ऐसे ही बैठे थे, मेरे वालिद साहब, आपके घर में भी जरूर ऐसा होता होगा कि रात को खाने के बाद तेज तरीन आवाज में टीवी लाउंज में आ, जो है वो देखा जाता है टॉक शोज, ठीक है, वो सबके घरों में होता है। मैंने अभी अपने वालिद साहब को कहा, मैंने कहा पापा मैं आपको जो है ना वो खुद से एक बहुत ही अच्छे वाले ऑडियोनिक के महंगे जो मैंने खुद कभी नहीं लिए, आपको हैंड फ्री ला के देती हूँ प्लीज। कहते नहीं मुझे मजा नहीं आता, मैं तो टीवी लाउंज में बैठ कर ही देखूंगा और तेज आवाज में देखूंगा, ठीक है। तो अब्बा मेरे जो है वो टॉक शोज देखते नहीं, गोपी बहू वाला ड्रामा नहीं चलता बेटे हमारे यहाँ, तो अब्बा मेरे जो है वो टॉक शो देखते हैं। अच्छा हम भी बैठे हुए थे साथ ही ना, उस जमाने में मैं बड़ी पॉलिटिकली इन्वेस्टेड होती थी, तो मैं बैठी हूँ और भाई बैठा है, जो मेरा छोटा भाई है वो भी charteredaccountant है, तो मतलब वो खैर उस वक्त तो नहीं था, लेकिन वो मैं भी नहीं थी उस वक्त, तो हम तो सब पढ़ रहे थे, वो भी पढ़ रहा था। तो हम दोनों बैठे हैं और पापा भी बैठे हैं, और मुबशिर लुकमान का प्रोग्राम आ रहा है जो वो पीआईए के ऊपर प्रोग्राम कर रहे थे कि जी पीआईए लॉस में जा रहा है और पीआईए तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, ये वो। उन्होंने अपने सामने दो ऑडिट रिपोर्ट्स रखी हैं, ठीक है, ये दो ऑडिट रिपोर्ट लाइट सपोज एक 2011 की है और एक ऑडिट रिपोर्ट 2012 की है, जो भी है ना, साल मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। ये ऑडिट रिपोर्ट 11 की है, ये 12 की है। कहते हैं ये देखिए फर्गोसन, एक तो कोई फर्गोसन कह देना तो वहीं पर ही मेरा दिमाग, कहते हैं फर्गोसन को देखें, दो सालों से फर्गोसन इनका ऑडिट कर रही है, इसीलिए पीआईए जो है वो तबाह हो रही है। एक्सपेक्टेशन गैप समझ रहे हैं, इसीलिए पीआईए तबाह हो रही है, क्योंकि अगर फर्गोसन इनका ऑडिट सही से कर रही होती ना तो इनकी जितनी भी चीजें हैं वो जरूर सामने आ चुकी होती और ये कोई तरक्की कर चुके होते। और जरा रिपोर्ट को तो देखें, दोनों साल सेम ऑडिट रिपोर्ट, छापा मारा हुआ है ऑडिट रिपोर्ट का, कैसे ऑडिटर्स हैं ये, यानी एक लफ्ज की भी तब्दीली नहीं है, फुल स्टॉप की भी तब्दीली नहीं है, कॉमे की भी तब्दीली नहीं है, दोनों साल रिपोर्ट छापा मारी है इस ऑडिटर ने, ऑडिट रिपोर्ट लिखने की भी जहमत नहीं की। मैं और पापा और हमाद, हम तीनों बैठ के हंसे जाएं हंसे जाएं हंसे जाएं। तो छोटा वाला जो मेरा भाई है वो अभी तो खैर लॉयर बन रहा है, लेकिन उस टाइम पे तो स्कूल में था, आप लोगों के एज ग्रुप का है वो, या आपसे थोड़ा छोटा होगा, आपसे थोड़ा सा बड़ा होगा। तो वो कह रहा है कि क्या हो रहा है, आप लोग क्यों हंस रहे हैं, आप लोग क्यों हंस रहे हैं, और हमें हंस हंस के पेट में दर्द हो गया मेरे और पापा के और हमाद के, कि यार इस आदमी को ये नहीं पता है कि ऑडिट रिपोर्ट का format has to be uniform. अगर ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट हर साल सेम नहीं होगा तो प्रॉब्लम है। यानी <laughs> समझ रहे हैं ना आप लोग मेरी बात, अगर ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट चेंज होगा प्रॉब्लम तब होनी चाहिए। ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट तो सेम ही होता है भाई, सबने एक ही टेम्पलेट इस्तेमाल करनी है, ठीक है। तो ये भी रिपोर्ट्स की लिमिटेशन होती है, ये भी एक ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशन है कि ऑडिट रिपोर्ट समझने का लोगों के अंदर आ, इतनी सेंस नहीं होती कि वो ऑडिट रिपोर्ट को समझ सके। अच्छा, अम, जिस वक्त मैंने आ, <laughs> ये बात आपको आज पता चली तो सही है ना बेटा, आपको आप क्या अपने अपने आप से मुबशिर लुकमान को कंपेयर करेंगे, वो इतना बड़ा एंकर है, उनको तो ये बात पता होनी चाहिए ना, आप तो अभी स्टूडेंट हैं, आप तो अभी पढ़ रहे हैं ना, फिर आपसे बेहतर ऑडिट रिपोर्ट को कौन जानेगा, फिर उमर भी कहेगा मुझसे बेहतर ऑडिट रिपोर्ट को कोई नहीं जानता, ठीक है। अच्छा तो अच्छा, जिस वक्त मैं आप लोगों के लेवल पे थी ना, कैफ लेवल के ऊपर, वही डायनासोर का जमाना जो था ना उमर, जब मैं डायनासोर से खेला करती थी, मेरा पेट था डायनासोर, डायनासोर पे ही एसबीएम जाया करती थी मैं। तो उस जमाने में ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट ऐसा था कि पहले लंबी चौड़ी कहानियां, हमने ऐसे ऑडिट किया, तुमने फाइनेंशियल्स बनाए, तुमने खाना पकाया, तुमने नमक डाला, तुमने अदरक डाला, तुमने लहसुन डाला, तुमने आग जलाई, तुम पानी लाए, तुम गोश्त लाए, ठीक है, सारी इतनी लंबी कहानियां, और एंड पे जाके ऑडिट रिपोर्ट की ओपिनियन लिखी होती थी कि जी financial statements present a true and fair view.
तो ऑब्वियसली जब पूरी लंबी कहानियों के बाद काम की बात एंड पे लिखी है तो लोगों को क्या समझ आएगा कि कहाँ जाना है, ठीक है? एक ले मैन को तो ये बात समझ नहीं आएगी। तो इसलिए ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट, अच्छा फिर जब मैं ca final में आई ना cfap में, तो मैंने देखा ऑडिट रिपोर्ट का फॉर्मेट उन्होंने चेंज कर दिया और बहुत अच्छा फॉर्मेट कर दिया है। अब ऑडिट रिपोर्ट के अंदर सबसे पहली बात ओपिनियन ही होती है। तो अच्छा है ना, पहले काम की बात, सीधी बात, नो बकवास, पहले काम की बात कर दी, ठीक है, उसके बाद इन्होंने सारी बातें ये की, हम तो सैंपल बेसिस पे ऑडिट करते हैं, हम तो ऐसे करते हैं, हम तो प्रोफेशनल जजमेंट का इस्तेमाल करते हैं, हम तो प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म का इस्तेमाल करते हैं, हम तो आइजा को फॉलो करते हैं, हम तो कोड ऑफ एथिक्स को फॉलो करते हैं, फाइनेंशियल्स बनाना मैनेजमेंट का काम है, ओवरसाइट करना दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस का काम है, हमारा काम तो आके सैंपल बेसिस के ऊपर ऑडिट ही करना है। ये सारी बातें बाद में, सबसे पहले काम की बात पहले। क्या काम की बात? फाइनेंशियल स्टेटमेंट सच्चे हैं कि नहीं है। यहाँ तक किसी का कोई सवाल? समझ आ रही है बात? अच्छा, सो एक चीज है जिसको कहते हैं ISA, international standards on auditing. इसको मैं आइजा कहती हूँ। मैं इसको आइजा क्यों कहती हूँ? मुझे बिल्कुल आइजा खान से प्यार नहीं है, लेकिन आ, मैं इसको आइजा इसलिए कहती हूँ क्योंकि मेरे उस्ताद इसको आइजा कहते थे। तो अब अगर आप घर में कभी आयजा कह रहे हैं जी आयजा ये कहता है, आयजा ये कहता है, और अगर अम्मी कहें कि अच्छा ये सीख के आ रहे हो चीजें तुम लोग, हैं कौन है ये आयजा, तो आप बता दीजिएगा कि देखिए हमारी मैम आयजा कहती हैं तो हम भी इसको आयजा ही कहते हैं। अगर आप चाहें तो आप इसको ISA भी कह सकते हैं, लेकिन मेरे टीचर आयजा कहते थे तो मैं भी आयजा कहती हूँ, out of respect. Audit report दिखाएं, अभी दिखा देते हैं उमर, क्या बात कर दी आपने। सबर सबर, किताब से ही दिखा देती हूँ ना जी। देखिए हजरत, नजर आ रही है उमर? आप लोग को स्क्रीन नजर आ रही है बेटे?
जी, ये है जी ऑडिट रिपोर्ट। देखिए सबसे पहला लफ्ज क्या है इसका भाई साहब, किसको हाईलाइट किया मैंने? इंडिपेंडेंट। मैंने आपसे कहा था ना ऑडिट की शुरुआत भी इंडिपेंडेंट पे करूंगी और ऑडिट का इख्तिताम भी इसी लफ्ज इंडिपेंडेंट पे करूंगी, कहा था ना। देख लीजिए ऑडिट का इख्तिताम इसी ऑडिट रिपोर्ट पे होता है और देख लीजिए इस ऑडिट रिपोर्ट में सबसे पहली बात लिखी हुई है इंडिपेंडेंट, इतनी इंपॉर्टेंस है इस इंडिपेंडेंस की, ठीक है। तो देखिए इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट और फिर यहाँ पर एड्रेस ही आ रहा है to the shareholders of the company. उसके बाद यहाँ पर रिपोर्ट आ रही है, report on the audit of financial statements. और फिर देखिए सीधी बात, नो बकवास, सबसे पहली ओपिनियन, हमने ऑडिट ऑडिट किया और हमारे ख्याल में the accompanying financial statements present a true and fair view of the financial position and financial performance and फला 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 सारी बात। और उसके बाद नीचे और बातें आ रही हैं, हमने ऑडिट जो है वो देखो मैंने जैसे कि बोला नहीं था तुम्हें, हमने ऑडिट आइजा के मुताबिक किया, किया, हमारी ये जिम्मेदारियां थी, हमने कोड ऑफ एथिक्स को फॉलो किया, ठीक है, ये वाली सारी चीजें यहाँ पर लिख दी। उसके बाद फिर आगे मैनेजमेंट की जिम्मेदारियां कि जी मैनेजमेंट का काम है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना, हमारा काम तो नहीं है। और उसके बाद कहते हैं दोस्त चार्ज विद गवर्नेंस का काम है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की ओवरसाइट करना, ठीक है। तो ये वाली तमाम चीजें होती हैं आपकी ऑडिट रिपोर्ट में। समझ आ गई बात सबको बेटे? ठीक है जी, ओके। अच्छा मसला ये है कि उमर दो हैं तो हम क्या नाम रखें जी, खुद ही बता दीजिए। उमर एक है जी, उमर राजपूत। रा, उमर राजपूत, अगर हम आपको राजपूत कह लें, राजपूत साहब कह लें तो आप बुरा तो नहीं मानेंगे? उमर वन एंड उमर टू। तुम्हें पता है मेरी पिछली ऑडिट की क्लास जो थी अभी कैंपस वाला बैच, उसमें भी उमर वन और उमर टू थे, ठीक है जी। तो एक राजपूत साहब हो गए और एक उमर साहब हो गए, सही है। पिछली क्लास में भी जो है ना वो उमर वन और उमर टू थे, तो बड़ा मसला था। पेपर में ऑडिट रिपोर्ट बनाना आ सकता है या नहीं? अच्छा जी, सो आमिर साहब ऐसा है कि ऑडिट रिपोर्ट बनानी एज इन सी कैफ के पेपर में नहीं आती है, cfap के पेपर में आई हुई है, कैफ के पेपर में नहीं आती है ऑडिट रिपोर्ट उस तरह से बनानी बनानी ना, like you know properly. Audit report जो है वो जिस तरह से आती है वो तरीका ही होता है। मैक्सिमम भी अगर ऑडिट रिपोर्ट बनानी आ जाए तो वो ऐसे आ सकती है कि आपको वो ये कह दें कि जी ये ऑडिट रिपोर्ट आपके सामने है और बताइए इसके अंदर गलतियां क्या हैं। मैक्सिमम ऑडिट रिपोर्ट ऐसे आ सकती है। तो इतना तो आपको आइडिया होगा कि आप ऑडिट रिपोर्ट को अगर दस दफा तो कम से कम पढ़ेंगे ही ना, जाहिर है जब हम लास्ट चैप्टर पढ़ेंगे तो बार बार ऑडिट रिपोर्ट में जाएंगे, बार बार जाएंगे ऑडिट रिपोर्ट में। तो ऑडिट रिपोर्ट में आपको ये तो पता चल जाएगा ना कौन सा पैराग्राफ कहाँ होता है, ऑडिट रिपोर्ट में कौन सी चीज की पोजिशनिंग कहाँ होती है, तो ऑब्वियसली फिर आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा कि अगर गलतियां हैं ना तो आपको फौरन से पता चल जाएगा कि इस जगह पे ऑडिट रिपोर्ट के अंदर मिस्टेक हुई हुई है। तो ये चीज आपकी जो है वो हो सकती है ऑडिट रिपोर्ट के अंदर, लेकिन उस तरह से ऑडिट रिपोर्ट की ड्राफ्टिंग पूरी पूरी नहीं आ सकती है। लेकिन आमिश दोस्ती जरूर कर लीजिए इससे बेटा, ठीक है, जरा बार बार इसको पढ़ के, जरा बार बार इसको पढ़ के कि आपको एक जिस्ट जरूर पता हो कि कौन से पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है। बिकॉज अच्छा होता क्या है कि जब सवाल आता है ना तो सवाल में ये होता है कि ये सिचुएशन दी हुई है, ठीक है, अब इस सिचुएशन का इम्पैक्ट बताइए आपकी ऑडिट ओपिनियन के ऊपर, या फिर लिखा हुआ होता है इसका इम्पैक्ट बताइए आपके ऑडिट रिपोर्ट के ऊपर। तो अब अगर ऐसा लिखा होता है ना तो आपको सारा कुछ बताना होता है, आपको ये भी बताना होता है कि ऑडिट ओपिनियन के अंदर हम क्या बोलेंगे, अच्छी है कि गंदी है, और आपको ये भी बताना होता है कि कौन कौन सा पैराग्राफ हिट होगा ओपिनियन की तब्दीली की वजह से। एक तो आपका स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट है कि जिसके अंदर financial statements present a true and fair view, तो उसमें तो रावी चैन ही चैन लिख रहा है, सभी कुछ अच्छा है, ठीक है। लेकिन अगर आपका जरा सी भी ओपिनियन में तब्दीली आ जाती है कि जी financial statements do not present a true and fair view, let suppose, तो फिर उस सिचुएशन में ऑब्वियसली फिर आपके जितने भी पैराग्राफ हैं सब थोड़े थोड़े हिल जाएंगे। तो आपको वो जरूर पता होना चाहिए कि कौन सा पैराग्राफ कहाँ आता है और कौन से पैराग्राफ के बाद कौन सा आता है, ताकि जब आप तब्दीलियां बयान करें, बिकॉज आपको फिर बताना होगा पेपर के अंदर कि भाई कौन कौन सा पैराग्राफ हिला है, तो आप वो कर सकें। समझ आ गई बात आमिश? ओके जी, ओके जी। सो वापस आ जाते हैं, हम क्या बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे इनहेरेंट लिमिटेशंस। अल्लाह बड़ा करम है तेरा। जी जनाब, फिर हमारी एक अगली इनहेरेंट लिमिटेशन जो कि है लिमिटेशन इन द सिस्टम, यानी अभी तक हम पढ़ रहे थे inherent limitations of an audit, ठीक है, अभी हम वही पढ़ रहे हैं inherent limitations of an audit, ठीक है, अभी हम यही पढ़ रहे हैं inherent limitations of an audit, ठीक है, और इनहेरेंट लिमिटेशंस को अब हम आगे बढ़ा रहे हैं। सो अभी तक हमने कितनी पढ़ ली? एक दो तीन चार पांच छह। अब हम सातवीं इनहेरेंट लिमिटेशन पढ़ने लगे हैं जो कि है लिमिटेशन इन द सिस्टम। यानी मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि सिस्टम क्या होता है। सिस्टम ये नहीं होता कि आपका जो कंप्यूटर है ये एक सिस्टम हो, नहीं, सिस्टम ये होता है। जी अभी ठीक है बेटा, अभी ठीक है आवाज फरियाब? ओके, सो मैंने आपको बताया था कि सिस्टम क्या होता है। सिस्टम होता है किसी भी चीज को करने का तरीका, किसी भी चीज को करने की एक पॉलिसी, किसी भी चीज को करने का एक प्रोसीजर जो कि आपने एक डिसाइड कर दिया है कि भाई ऐसे ये काम हुआ करेगा। जैसे मैंने आपको उस दिन एग्जाम्पल दी थी फीस के सिस्टम की, आज मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ एक एंटिटी के इन्वेंट्री के सिस्टम की कि जी जब भी वेयर हाउस वाले ये देखेंगे कि इन्वेंट्री जो है वो रीऑर्डर लेवल तक पहुंच गई है, तो वेयर हाउस वाले क्या करेंगे, वेयर हाउस वाले फौरन से एक रिक्विजिशन बनाएंगे और एक रिक्विजिशन बनाकर भेजेंगे अपने हेड ऑफिस वालों को कि हमारी इन्वेंट्री जी कम हो रही है, आप जरा इन्वेंट्री ऑर्डर कर दीजिए। फिर आपके जो वेयर हाउस वाले हैं वो क्या करेंगे, आ, वो उनको कहेंगे हेड ऑफिस वालों को कि ना सिर्फ इन्वेंट्री जाहिर है आप ऑर्डर करें और आप आके जरा देख भी लें। फिर क्या करेंगे हेड ऑफिस वाले, वो जाएंगे, वो जाकर देखेंगे इन्वेंट्री वाकई कम हुई है। अगर इन्वेंट्री वाकई कम हुई होगी तो वो वापस आएंगे और वापस आकर वो क्या करेंगे, वो एक परचेज ऑर्डर जनरेट करेंगे। लेकिन परचेज ऑर्डर जनरेट करने से पहले वो क्या करेंगे, वो ये देखेंगे कि हमने ये ऑर्डर देना किसको है। और उसके बाद वो क्या करेंगे, उसके बाद वो ये करेंगे कि उनकी एक पूरी की पूरी लिस्ट होगी अपने वेंडर्स की जो कि प्री क्वालिफाइड होंगे। प्री क्वालिफाइड का मतलब, प्री क्वालिफाइड का मतलब उन्होंने किसी ना किसी टेस्ट को पास किया होगा, कोई ना कोई क्राइटेरिया है जिसपे वो पूरे उतरते होंगे। बिकॉज ऐसे ही हर टॉम डिक एंड हैरी को तो हम ऑडिट नहीं, आ, हम ऑर्डर नहीं दे सकते ना, तो वो किसी ना किसी क्राइटेरिया पे पूरे उतरते होंगे। अब वो जो क्राइटेरिया है जिसके ऊपर ये पूरे उतरते हैं वो हो सकता है कि जैसे टाइमली सप्लाई, जैसे क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, जैसे आफ्टर सेल सर्विसेज, वारंटी, जैसे डिस्काउंट्स, जैसे टाइमिंग ऑफ पेमेंट, ठीक है। सो कोई भी चीज हो सकती है। तो आपने कोई ना कोई क्राइटेरिया डिटरमिन किया होगा जिसके ऊपर आपने उन सारे के सारे वेंडर्स को, सारे के सारे सेलर्स को आपने जज करके रख लिया होगा। अब जब प्रोडक्ट खरीदने का टाइम आया, वेयर हाउस वालों ने कहा कि जी प्रोडक्ट कम हो गई है, तो अब हेड ऑफिस वालों को क्या करना है, उन्होंने वो लिस्ट उठानी है और सारों के सारों को एक खत लिख देना है कि जी आप जरा हमें कोटेशन दें। कोटेशन क्या होती है, हमें जरा सा रेट दें, हमें बताएं कि जी कितने पैसे आ, कितने पैसे की आप हमें ये प्लास्टिक की बॉटल बेचेंगे, बिकॉज हम तो ट्रेडर हैं, प्लास्टिक की बॉटल खरीदते हैं और आगे बेचते हैं। अब वो सारे लोग भेजेंगे कोटेशन, ठीक है, और इन कोटेशंस में से जो भी लोएस्ट बिडर होगा, जिसने सबसे ज्यादा कम प्राइस बताई होगी, हम उसको ऑर्डर कर देंगे। अब बच्चे कहते हैं मैम क्वालिटी भी तो देखनी चाहिए, तो बेटा क्वालिटी तो पहले ही देख ली है ना हमने, जो प्री क्वालिफिकेशन की है जिसके अंदर हमने सबको एक लिस्ट में डाल के रखा है कि ये तमाम के तमाम वेंडर्स इस लायक हैं कि इनसे ये चीज खरीदी जा सके।
तो हमने क्वालिटी को तो पहले ही जांचा हुआ है, अब हम जा रहे हैं प्राइस के ऊपर, यानी अब ये सारे के सारे अच्छे हैं, ठीक है, अब इनमें से जो सबसे ज्यादा कम कीमत के ऊपर बेचेगा, बिल्कुल हमें टेंडर की तरह ही है, इसमें सबसे कम कीमत के ऊपर जो बेचेगा उससे हम खरीद लेंगे, ठीक है। सो ये भी एक सिस्टम है। अच्छा, ये जो सिस्टम्स है ना बेटा, ये तफसील से इंशाल्लाह चैप्टर फाइव और सिक्स में जाके पढ़ने हैं, लेकिन मैं आपकी ना सिस्टम से दोस्ती कराना चाह रही हूँ, इसीलिए मैं एवरी अदर डे ना सिस्टम के बारे में कोई ना कोई बात कर देती हूँ, मैं सब्सटैंटिव प्रोसीजर के बारे में कोई ना कोई बात कर देती हूँ, ताकि आपका थोड़ा सा डर निकल जाए और आपकी दोस्ती हो जाए। अब जब हम रियल में सिस्टम पढ़ने जाएंगे ना तो आधे सिस्टम्स आपको वैसे ही आते होंगे, क्योंकि मैंने उनका इतनी दफा जिक्र किया होगा। सो इसीलिए मैं जो है वो बीच बीच में सिस्टम ले आती हूँ, बीच बीच में सब्सटैंटिव ले आती हूँ। आप परेशान ना होइएगा कि जी ये तो हमने लिखा ही नहीं, ये तो हमने नोट नहीं किया, अब तो हम भूल जाएंगे। आप नहीं भूलेंगे बिकॉज ये तो आना ही है चैप्टर फाइव सिक्स में। अभी मैं क्या चाहती हूँ कि जो बच्चे कहते हैं ना मैम रट्टा नहीं लगता, भाई साहब रट्टा ऐसे लगता है। जो मैं तुम्हें बार बार कहती हूँ ना कि भाई सबसे पहले लेटर वहां से निकला, उसके बाद वो लेटर वहां गया, और उसके बाद फिर उन्होंने ऐसे रिएक्ट किया और आगे वालों ने फलाने को ऑर्डर जारी किया और ऑर्डर ऐसे और प्री क्वालिफाइड और लोएस्ट बिडर और ये, ये जब मैं बार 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 तुम्हें उर्दू में बोलती जाऊंगी ना तो तुम्हें याद होता जाएगा। जैसे अभी तक तुम्हें याद हो गया है कि अगर फर्नीचर आया है, अगर कोई नॉन करंट एसेट आया है तो उसकी एग्जिस्टेंस कैसे देखी जाती है फिजिकली उसको देखकर, और उसकी ओनरशिप कैसे देखी जाती है उसकी इनवॉइस देखकर, उसकी अमाउंट कैसे देखी जाती है उसकी इनवॉइस देखकर, है ना। तो अभी तक तुम्हें आइडिया हो गया ना इस बात का। इसी तरह से कर करके ना बेटा रट्टे लग जाएंगे इंशाल्लाह। समझ आ रही है मेरी बात और मेरी स्ट्रैटेजी समझ आ रही है आपको? अच्छा, अब सिस्टम साथ साथ पढ़ाती जाती हूँ, फिर ना सब्सटैंटिव के अंदर जैसे कि ऑडिट रिस्क का चैप्टर आएगा हमारा चैप्टर थ्री है इंशाल्लाह, तो उसके अंदर मैं क्या करती हूँ कि मैं ना सब्सटैंटिव पढ़ा देती हूँ ऑडिट रिस्क के साथ, और फिर सब्सटैंटिव दोबारा भी पढ़ाती हूँ। तो ऐसे करके मुझे अभी पिछले दिनों जब ये पेपर्स हो रहे थे तो मुझे दो तीन बच्चों के मैसेज आए कि मैम सब्सटैंटिव तो करना ही नहीं पड़ा बिकॉज वो तो आपने ऑडिट रिस्क के साथ ही करा दिया था। तो इस तरह से बेटा ये थोड़ी सी स्ट्रैटेजी है ताकि आपके लिए रट्टे आसान हो जाए, बस ये मेरा मतलब है। मैं तो बस चाहती हूँ हलवा डाल दूं तुम्हारे मुंह के अंदर बस और काम तुम्हारा हो जाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा, सो सिस्टम्स की लिमिटेशंस के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई ऑडिटर जो है अपनी तरफ से अच्छा ऑडिट करने की तो पूरी कोशिश करेगा, लेकिन कभी-कभी सिस्टम जो है वो धोखा दे जाता है, कभी-कभी सिस्टम जो है वो ऑडिटर को बेवकूफ बना जाता है। सिस्टम की जो कमजोरी है कभी-कभी वो आ, अब, इस बात का सबब बन जाती है कि ऑडिटर सही से मिसस्टेटमेंट उठा ना पाए, सही से मिसस्टेटमेंट आइडेंटिफाई ना कर पाए। तो वो सिस्टम की एक लिमिटेशन है कलूजन। ये कलूजन क्या होती है? कलूजन ये होती है कि जब ज्यादा लोग मिल के फ्रॉड कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल ये है बेटा आपका एक डॉक्यूमेंट, ठीक है, समझ लो ये इनवॉइस है, इनवॉइस के अंदर तीन लोग साइन करते हैं। पहला है प्रिपेयर्ड बाय, ठीक है, दूसरा है रिव्यूड बाय, तीसरा है अप्रूव्ड बाय, ठीक है। तो जिसने बनाया है पहले वो साइन करेगा, फिर जिसने इसको एक दफा रिव्यू किया है वो साइन करेगा, फिर जिसने इसको फाइनल अप्रूवल दिया है वो साइन करेगा। सही। अब ये तीन साइन क्यों है बेटा? ये तीन साइन इसलिए है कि एक चीज तीन दफा चेक हो जाए, और अगर नीचे वाले कोई गड़बड़ कर रहे हैं तो दरमियाने वाले बता दें, और अगर दरमियाने वाले कोई गड़बड़ कर रहे हैं तो ऊपर वाले बता दें, और ऊपर वालों के पास गड़बड़ की तो अब जगह रही नहीं है, बिकॉज इतनी जगह से ये साइन होके आ गया है कि अब तो जो है वो डायरेक्ट बस ये जाएगा ही, अब इनवॉइस तो अब उसको भेजनी है जो हमारा वो है कस्टमर है। तो इसको कहते हैं बेटे segregation of duties. Segregation of duties कि आप क्या करें, एक ट्रांजैक्शन को इतने हिस्सों में ब्रेक डाउन कर दें और उसके बाद वो जितने हिस्से हैं वो अलग अलग बंदे को करने के लिए दे दें ताकि सब एक दूसरे के पोल खोलें। मैं जब घर आती हूँ ना तो मेरे पास जो है वो सबसे बेहतरीन जरिया जानने का, एक तो ऑब्वियसली कैमरे तो लगाए हुए ही हैं, जाहिर है बच्चे हैं मेरे छोटे, और एक तो ये है कि कैमरे लगाए हुए हैं, दूसरा तरीका बेहतरीन मेरे पास क्या है, मैं एक मेड से दूसरे का पूछती हूँ, दूसरी मेड से पहली का पूछती हूँ। सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज, एक दूसरे की पोलें खोलने में वो माहिर होती है, मुझे पूछना ना भी होना वो वैसे भी खोल देती हैं। खैर समझ रहे हैं मेरी बात, ठीक है। इसको कहते हैं सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज। एक बंदे के पास इतनी ज्यादा पावर ना हो कि वो बंदा सारे ही काम कर रहा है, अगर सब काम वो कर रहा है तो कैसे पता चलेगा कि उसने सही किए हैं कि नहीं किए हैं, कहीं वो जेब में तो नहीं डाल रहा पैसे। इसको कहते हैं सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज। अगर एक सिस्टम के अंदर सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज है तो उस सिस्टम के अंदर ऑब्वियसली बहुत अच्छा हिसाब किताब होगा, क्योंकि सब लोग एक दूसरे की पोलें खोल रहे होंगे। लेकिन अगर ये सब आपस में मिल जाएं तो ऑडिटर का बाप भी नहीं पकड़ सकता। फिर बताइए मुझे, ऑडिटर फ्रॉड पकड़ने तो गया नहीं है, ऑडिटर ये तो देख नहीं सकता है कि जी कब साइन हुआ था, है ना। समझ रहे हैं मेरी बात? अगर ये सारे के सारे मिलके फ्रॉड कर रहे हैं तब ऑडिटर क्या करेगा? मिली भगत। हमारे मुल्क में भाई साहब और होता क्या है, ऐसे ही तो नहीं हमारा हर बच्चा मखरूज पैदा होता है, समझ रहे हैं, ठीक है। सो सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज जरूर, it is a very very good control, but segregation of duties का जो काउंटर है वो है कलूजन। ये तीनों बंदे आपस में मिल जाएं अगर तो बस फिर ऐसी तैसी। अच्छा, दूसरी लिमिटेशन सिस्टम की क्या है, ओवरराइड। ओवरराइड क्या होता है जी? ओवरराइड ये होता है कि मैंने आपसे कहा ये इनवॉइस है और मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर तीन लोग साइन करते हैं, ठीक है। अब ये जो सबसे बड़ा सुपीरियर है ये अगर नीचे वालों को बोले कि तुम सारे दफा हो जाओ, तुम लोग कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानता, ठीक है, देख लूंगा मैं जो करना है, बाप को मत सिखा, समझ रहे हैं मेरी बात? तो ये जो आपका ऊपर वाला है, ये अगर अपने कंट्रोल्स को ओवरराइड कर ले, ये अगर <clears throat> ये अगर किसी की भी बात ना सुने और अपनी अथॉरिटी का नाजायज इस्तेमाल करे, जैसे कि इन्होंने लिखा हद से तजावुज, अगर अपनी हदूद से तजावुज करे तो ये कहलाएगा ओवरराइड। कभी कभी बहुत अच्छा सिस्टम इन प्लेस होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने आपको कहा इन्वेंट्री के ऑर्डरिंग का सिस्टम कितना अच्छा है कि वेयर हाउस से इनको एक रिक्विजिशन रिसीव होती है कि जी इन्वेंट्री कम हो गई है, उसके बाद ये उस रिक्विजिशन को जो है वो चेक कराने के लिए यहाँ से किसी को भेजते हैं कि इन्वेंट्री देख कर आइए वाकई कम हुई है कि नहीं हुई है। उसके बाद वो वापस आता है, आके कहता है जी वाकई कम हो गई है। फिर ये लोग क्या करते हैं, प्री क्वालिफाइड वेंडर की लिस्ट में से ऑर्डर जारी करते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सिस्टम बड़ा अच्छा है। लेकिन अगर जो हेड ऑफिस के अंदर बंदा बैठा है, अगर वो ये बदमाशी करना शुरू कर दे कि वो कहे कि हाँ जी ठीक है ठीक है, मुझे पता है, तुम लोग मुझे बताओगे क्या करना है, ठीक है, तो जो भी आपका हेड ऑफिस का सीनियर मैनेजर है वो इन्वेंट्री पे इन्वेंट्री ऑर्डर करता जाए, साथ में इनका भी घर बन रहा था, यानी इनकी फैक्ट्री बन रही थी, साथ वाले में उसका घर बन रहा था, फैक्ट्री के नाम पे सीमेंट की बोरियां आ रही हैं आ रही हैं आ रही हैं आ रही हैं, जबकि जा उसके घर पे रही हैं। तो ओवरराइड ऑफ कंट्रोल्स भी एक सिस्टम की बहुत बड़ी लिमिटेशन है जिससे ऑडिटर भाग नहीं सकता। इनहेरेंट लिमिटेशंस पढ़ रहे हैं ना। और तीसरी चीज है एरर। सिस्टम के अंदर कभी कभी एरर हो जाता है, अब गलती हो गई सिस्टम से, हो भी सकती है गलती, ठीक। जैसे वो मैं पढ़ रही थी कल ही, कल ही एक मैं रील देख रही थी जिसके अंदर वो कहते हैं कि अगर, अगर रोबोट, रोबोट से लोग शादी करना शुरू कर दें तो आपको पता है रोबोट तो लिटरल बात सुनता है ना, तो अगर आपने रोबोट को घर के कामों के लिए रख लिया, रोबोट से आपने जो है वो शादी कर ली, या you know कुछ भी, रोबोट को आपने ड्राइवर बना दिया, एनीथिंग, तो रोबोट तो इंस्ट्रक्शन को फॉलो करेगा टू द टी। तो हम जो गुस्से में कहते हैं कि हाँ जी ठीक है, वैसे वो उसी दिन ऐसा हुआ कि मुझे जो है ना वो मेरी मेड शी इज माशाल्लाह, मतलब वो मेरी बहन है समझ लें, बहुत ज्यादा मेरा और उसका प्यार है, वो भी मजाक करती है मेरे साथ, मैं भी करती हूँ। उसने मुझे किसी, मैं कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्लास शुरू होने लगी थी तो आके उसने मुझे कहा बाजी ये फलानी चीज कहाँ रखूं, मैंने कहा मेरे सर पे रख दे ला के। वो भी हंसी मैं भी हंसी। अब अगर रोबोट होता वो वाकई रख देता ना मेरे सर पे लाके। तो सिस्टम के अंदर कभी कभी इस तरह के एरर्स हो जाते हैं कि सिस्टम कभी कभी बहुत लिटरल लेने लगता है चीजों को, तो उसकी वजह से फिर एक ये भी लिमिटेशन आती है। अच्छा, दूसरी बात ये कि सिस्टम जो है वो आगे पीछे नहीं जा सकता है, वो वहीं पे रहता है जितनी उसको इंस्ट्रक्शन दी गई होती है। अगर ऐसा है कि जी डिस्काउंट आ रहे हैं, आपकी कोई सेल चल रही है और वो सिस्टम के अंदर इनकॉर्पोरेटेड नहीं है, तो आपकी ट्रांजैक्शन प्रोसेस ही नहीं होगी जब तक आप ज्यादा पैसे नहीं देंगे। तो अगर उन्होंने एडवर्टाइज भी किया हुआ है ना कि डिस्काउंट है, तब भी डिस्काउंट आपको मिल ही नहीं सकेगा। क्यों? क्योंकि जो आपकी पेमेंट होनी है वो तो सिस्टम के थ्रू होनी है। तो सिस्टम के अंदर भी कभी कभी एरर्स आते हैं। फिर है आपका कॉस्ट बेनिफिट ट्रेड ऑफ, ये भी एक इनहेरेंट लिमिटेशन है। देखो हर कोई ये चाहता है कि उसका सिस्टम बेहतरीन से बेहतरीन हो, हर कोई ये चाहता है कि उसके जो है ना वो किसी भी किस्म के एरर का या फ्रॉड का चांस उसकी फाइनेंशियल्स में ना हो, लेकिन हर चीज की एक कॉस्ट होती है ना। अब मैं भी ये चाहूं कि एक इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट हो, ठीक है, और इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट जो है वो सारी की सारी ट्रांजैक्शंस को फाइनली सिस्टम में जाने से पहले एक दफा रिव्यू करें, तो आप बताइए कि क्या एक इतनी बड़ी अल-फतेह की बात कर लेते हैं, क्या अल-फतेह के अंदर ये पॉसिबल है कि हर जितनी भी ट्रांजैक्शंस आपके सिस्टम में जा रही हैं सबका इंटरनल ऑडिट हो सके पहले, ट्रांजैक्शन के प्रोसेस होने से पहले? जी जनाब बताइए, इंटरनल ऑडिट क्या होता है? इंटरनल ऑडिट वो जो कि आप, आपने अंदर अपनी कंपनी के अंदर एक ऑडिटर बिठाया हुआ होता है जो आपकी कंपनी के काम कर रहा होता है। बताइए क्या पॉसिबल है अल-फतेह के अंदर? क्वेश्चन रिपीट कर दूं उमर, सवाल ये है मेरा बेटा कि सारे लोग ये चाहते हैं कि उनके सिस्टम्स बेहतरीन से बेहतरीन काम करें, लेकिन बेहतरीन से बेहतरीन काम करने के लिए फिर कॉस्ट भी तो उतनी ही लगती है ना। तो एंटिटीज को एक कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करना पड़ता है, एक कॉस्ट बेनिफिट ट्रेड ऑफ करना पड़ता है कि ये जो हम कॉस्ट लगा रहे हैं क्या हमें उतना फायदा हो भी रहा है या नहीं, या ये जो हम फायदा हासिल करना चाहते हैं इस फायदा हासिल करने की कॉस्ट कितनी ज्यादा लग रही है। तो हमेशा एंटिटीज इसी बात पे परेशान रहती हैं कि अगर सिस्टम को बहुत अच्छा कर देंगे तो कॉस्ट बढ़ जाएगी, और अगर कॉस्ट को कम कर देंगे तो सिस्टम खराब हो जाएगा। ठीक है, तो अगर, अगर ऐसा है कि आपका अल-फतेह के अंदर आप ये चाहें कि जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं उनकी प्रोसेसिंग से पहले उनका इंटरनल ऑडिट हुआ करे, इंटरनल ऑडिट यानी आपका अंदरूनी एक ऑडिटर है, ये वाला ऑडिटर नहीं जिसकी हम बात कर रहे हैं, एक्सटर्नल वाला, उसकी बात नहीं कर रही, इंटरनल ऑडिट हुआ करे, तो बताइए वो कितना एक्सपेंसिव हो जाएगा, बिकॉज आपको कितने ज्यादा इंटरनल ऑडिटर बिठाने पड़ेंगे। क्या ख्याल है, सही कह रही हूँ, है ना? सो इसलिए बेटा सिस्टम की एक और लिमिटेशन है कि कॉस्ट और बेनिफिट्स का ट्रेड ऑफ हमेशा चलता रहता है और उससे भी भागा नहीं जा सकता। और फिर है आपका फ्रॉड या हिडन ग्लिच, जो मैंने आपको बताया कि सिस्टम के अंदर वो पॉइंट फाइव पैसा जो है वो जा रहा है, हर ट्रांजैक्शन के साथ जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, और उसके बारे में पता नहीं चल पाया और वो चलता रहा वहां पर। और ऐसा तो ये तो खैर फ्रॉड था, लेकिन ऐसी कोई ग्लिच भी हो सकती है, कोई गलती से भी चीज जा सकती है, ठीक, ये भी एक इनहेरेंट लिमिटेशन है सिस्टम की। सो सिस्टम की इनहेरेंट लिमिटेशंस थी ये पांच, और ऑडिट की इनहेरेंट लिमिटेशंस अभी हम पढ़ रहे हैं कि जिसके अंदर हमने पढ़ ली कितनी, जिसके अंदर हमने पढ़ ली एक sampling, judgement, estimation, difficult to जज इंटेंशंस, टाइम लैप्स और रिपोर्ट की लिमिटेशंस। क्लास का टाइम ओवर हो गया और पता नहीं चला और तुम लोगों ने भी नहीं बताया, मेरी अगली क्लास है भाई।
माशाल्लाह, पता नहीं चलता क्लास में, अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, सो एक चीज रह गई है इनहेरेंट लिमिटेशंस में नॉन रूटीन ट्रांजैक्शन, इसको इंशाल्लाह हम जो है वो अपनी अगली क्लास में करेंगे। यहाँ तक सबको समझ आया? बेटा मेरे लिए यानी इससे ज्यादा खुशी की कोई बात नहीं हो सकती कि तुम लोगों को पता ना चले कि ऑडिट की क्लास का टाइम ओवर हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए वो कम है। जज़ाक अल्लाह मेरे बच्चों, अल्लाह ताला तुम्हें अच्छा रखे। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है कब? आपसे मुलाकात होती है इंशाल्लाह वेंसडे को। आ, मुझे ये बताइए कि कल अगर हम आ, एक घंटे की क्लास रखें तो इसके बारे में आपकी क्या राय है? उमर आप फिर रिकॉर्डिंग ले लेना, क्योंकि बेटा कल की जो क्लास मिस हुई है ना मुझे उसका अफसोस हो रहा है। तो अगर कल हम इसी टाइम पे बारह से एक एक घंटे की क्लास रखें तो आपका क्या ख्याल है? ठीक है राजपूत साहब, राजपूत साहब आ जाइएगा, आपकी उर्दू के बगैर क्लास में रौनक ही नहीं होती। ठीक है, ओके बेटा, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह ताला आपको सलामत रखें। इंशाल्लाह कल बारह बजे मुलाकात होती है, मैं ग्रुप में भी लिख दूंगी, सिर्फ एक घंटे की क्लास करेंगे कल, ज्यादा नहीं करेंगे। ठीक है, अल्लाह हाफिज।